Uh, good afternoon everyone. Let us start with lecture number 2 of our class, bail, uh, bailment and pledge. Last class में हमने शुरू किया था। Uh, we started with Contract Act sections 148 to section 181. एक बार मैं रिवाइज करा देता हूँ आपको, जहाँ तक हमने लास्ट क्लास में बीच में छोड़ा था, जहाँ हमारी इलेक्ट्रिसिटी जाने की वजह से क्लास डिस्टर्ब हो गई थी, उस पॉइंट तक मैं आप लोगों को वापस एक बार रिवाइज कराता हूँ and then we continue forward. हमने बेलमेंट की डेफिनेशन से शुरू किया था and bailment is defined under section 148. अगर हम 148 की डेफिनेशन की बात करें तो मैंने आपको एक इसकी डायग्रामेटिक प्रेजेंटेशन दे दी थी, बुक में से आप डेफिनेशन आज रीड करा दूँगा। हमने बेलमेंट को कैसे डिफाइन किया था कि bailment is a contract in which one party makes a delivery of goods to another party, जिसको हम पार्टी जो गुड्स डिलीवर करती है उसको हम बेलर बोलते हैं, और वो पार्टी जिसको गुड्स डिलीवर किए जाते हैं अनदर पार्टी उसको बेली बोला जाता है। डिलीवरी होती है गुड्स की फॉर अ पर्टिकुलर पर्पस, और इस कंडीशन, इस कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर डिलीवरी होती है कि when the this purpose is accomplished, when this purpose is fulfilled, in goods के साथ दो तरह के काम किए जा सकते हैं। This goods can be returned back to the person delivering them, that means it can be returned back to the bailor, और it can be disposed of according to the directions of the person delivering them. Bailor की डायरेक्शंस पे जो बेली है इन गुड्स के साथ कुछ डिस्पोज ऑफ करता है, डिस्पोज ऑफ मींस कुछ भी हरकत करता है जो बेलर की इंस्ट्रक्शंस के हिसाब से होती है। कई एग्जांपल्स लिए थे हमने, बिल्कुल बेसिक एग्जांपल से बात शुरू की थी कि मान लीजिए आप एक कार को मैकेनिक को रिपेयर करने के लिए दे के आते हैं, सारी कंडीशंस पूरा करता है, देयरफॉर इट्स अ बेलमेंट। सिमिलरली अगर आप एक गोल्ड चेन को दे के आते हैं, ये गोल्ड चेन आप एक ज्वेलर को पॉलिशिंग के लिए दे के आते हैं, then in that case it's a bailment. Third हमने बात की थी कि कार को बोरो करना अपने फ्रेंड से, कोई पेन को बोरो कर लेना अपने फ्रेंड से, ये बोरोइंग जो होती है ये आपकी कैटेगरी में आ जाती है, that is known as bailment. और एग्जांपल दूं तो बेटा एक एग्जांपल होता है इसका सेफ कस्टडी। सेफ कस्टडी क्या होता है कि मान लीजिए मुझे कहीं बाहर जाना है और मेरे घर में कुछ गोल्ड वगैरह पड़ा है, तो एक तरीका तो क्या है कि हम बैंक वगैरह में रखते हैं, लेकिन कुछ लोग नहीं रखते हैं, तो मैंने कहा कि स्पेशल अब बैंक वगैरह में क्या रखने जाएँगे, दो दिन के लिए बाहर जा रहे हैं, लेकिन घर पे गोल्ड छोड़ना बंद घर में सेफ भी नहीं है। तो मेरे कोई रिलेटिव थे, मेरे कोई फ्रेंड थे, मैं उनके घर उसको दो दिन के लिए रखाता हूँ, मैं कहता हूँ कि आके आपसे वापस ले लूँगा। तो अब जो मैं गोल्ड दे रहा हूँ अपने फ्रेंड को, the purpose of this gold is, नहीं, the purpose of this delivery is safe custody, और ये गुड्स ऑब्वियसली इस कंडीशन पे दिए जा रहे हैं कि जब मैं वापस आऊँगा तो इनको वापस ले लूँगा आपसे अगेन, तो इसको भी हम बेलमेंट की कैटेगरी में डाल सकते हैं। तो ये मैंने एग्जांपल नया जनरेट किया। फिर हमने बात की थी कि जो ये गुड्स की रिटर्निंग होती है ये ज़रूरी नहीं है सेम फॉर्म में हो, ये ऑल्टर्ड फॉर्म में भी हो सकती है। जहां मैंने आपको एग्जांपल दिया था कि आप फैब्रिक दे के आते हैं टेलर को, वो आपको उसका सूट बना के देता है, इट इज स्टिल बेलमेंट, भले ही सेम फॉर्म में गुड्स वापस नहीं आ रहे, ऑल्टर्ड फॉर्म में वापस आ रहे हैं। सेम इसमें हमने बात की थी वीट ग्रेन्स की, कि वीट ग्रेन्स की डिलीवरी करना, जहां पे आपको सामने से आटा मिल रहा है, फ्लोर मिल रहा है एक ग्राइंडिंग मिल को, वहां भी आप इसको बेलमेंट बोल सकते हैं, बिकॉज अगेन ऑल्ट्रेशन हो रही है सिर्फ फॉर्म की।
हमने एक एग्जांपल मैंने आपको क्लियर किया था कि लेकिन ऑल्टर्ड फॉर्म का मतलब ये नहीं होता कि आपके गुड्स बिल्कुल बदल दिए जाएं। जब मैंने आपको दो गाड़ियों का एग्जांपल दिया था, इनोवा का और वापसी में आर्टिगा मिल रही है, this is not an altered form, it can be something arising from those particular products only. उसी से उसी का बदला हुआ रूप वापस आ रहा है तो फाइन इनफ, इट्स बेलमेंट। लेकिन प्रोडक्ट अगर बिल्कुल बदल जाते हैं then in that case it is not bailment. फिर हमने इसका थर्ड पार्ट जो डेफिनेशन का लास्ट पार्ट था कि जहां गुड्स रिटर्न नहीं होते, गुड्स डिस्पोज ऑफ किए जाते हैं according to the direction of person delivering, हमने उसकी बात की थी। जब मैंने आपको एग्जांपल दिया था कि लेट अस से एक शॉपकीपर है, वो गुड्स को ट्रांसपोर्टर को देता है कि जाइए और उन गुड्स को बायर के यहाँ डिलीवर कराइए। यहाँ गुड्स वापस नहीं देता आपको ट्रांसपोर्टर, बेलर को वापस नहीं देता, लेकिन बेलर की इंस्ट्रक्शन पे डिस्पोज ऑफ करता है, बेलर की इंस्ट्रक्शन पे जाकर उसको दे आता है थर्ड पार्टी को या बी को या सेलर को या, या बायर को, जो भी हमारे एग्जांपल में था। In this case also it is bailment, लेकिन ये सेकंड पार्ट में फॉल करती है डेफिनेशन की, जहां हम बात करते हैं they are disposed of according to the directions of the person delivering them. ऐसी मैंने आपको एग्जांपल दिया था वो कैलेंडर वाला, जहां आपने फ्रेंड्स को कहा था कि आप उसको एक कोई पानी में या यमुना में वगैरह में या किसी भी रिवर में बहा दीजिएगा, वो भी आपके बिहाफ पे वो काम कर रहा होता है, तो उसको भी हम बेलमेंट बोलते हैं। फिर हमने बात की थी डिलीवरी के ऊपर, मैं डिलीवरी की डिस्कशन पे आ गया था। डिलीवरी के डिस्कशन की जब हमने बात की थी तो हमने कहा था कि जब आप डिलीवरी की बात करते हैं, यहाँ डेफिनेशन में जब हम आते हैं तो ये जब हम डिलीवरी की बात करते हैं तो बेटा ये डिलीवरी दो तरह की हो सकती है। ये डिलीवरी एक्चुअल डिलीवरी हो सकती है, ये डिलीवरी कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी हो सकती है। ये बात हमने लास्ट क्लास में डिस्कस की थी सेक्शंस 149 के अंदर। सेक्शन 149 आपकी डिलीवरी को दो हिस्सों में बांट देता था कि जो डिलीवरी होती है गुड्स की वो एक्चुअल डिलीवरी हो सकती है, वो कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी हो सकती है। और कंस्ट्रक्टिव एक्चुअल डिलीवरी तो आप समझते ही हैं कि आप एक्चुअली गुड्स दे आए, सामने वाले को गाड़ी दे आए, गोल्ड दे आए, वो सबका हमने बात की थी। कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी में हमने देखा था कि कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी में आप कोई ऐसा एक्ट करते हैं which has the effect of putting the goods in the possession of intended bailee और any person authorised to hold goods on his behalf. तो इसमें हमने क्या देखा था कि कोई भी ऐसा काम, कोई भी ऐसा एक्ट जिसके थ्रू आपके जो गुड्स हैं वो बेली के पास पहुंचे हुए माने जा, माने जा सकते हैं, या तो वो कोई सिंबलिक चीज होगी, आपने कोई गुड्स की जगह चीज डिलीवर की है, जैसे कीज डिलीवर की है, रेलवे रिसीट डिलीवर की है, वॉरफिंगर रिसीट डिलीवर की है, या आपने बिल ऑफ लेडिंग दे दिया है। इन सब में हम क्या बोलते हैं कि this is example of constructive delivery. हमने देखा था डिलीवरी एक्चुअल भी हो सकती है, डिलीवरी कंस्ट्रक्टेड भी हो सकती है। और नेक्स्ट में आपके पास आ गया था एक पॉइंट के ऊपर कि यहां पर हमने एक बात की थी कि एक स्पेशल काइंड ऑफ डिलीवरी होती है जिसको हम नाम देते हैं प्लेज। प्लेज हमने उसका नाम दिया था। और इसमें फर्क क्या होता है इस डिलीवरी में कि यहां पर प्लेज में जब आप गुड्स डिलीवर करते हैं तो उनका एक स्पेसिफिक पर्पस होता है, और वो स्पेसिफिक पर्पस होता है security for payment of debt या परफॉर्मेंस ऑफ प्रॉमिस। यानी कि आप किसी को गुड्स दे के आते हैं, इस सिक्योरिटी पे दे के आते हैं कि अगर ये मैं अगर अपना प्रॉमिस पूरा कर देता हूं या मैं अपना प्रॉमिस पक्का पूरा करूंगा, मैं आपको पैसे पक्का वापस करूंगा, उसके बदले इसकी सिक्योरिटी में आप मेरे से ये गुड्स रख लीजिए। तो इस तरह की बेलमेंट को हम नाम देते हैं, this is known as pledge. Pledge का मैंने आपको एक नाम और बताया था कि pledge is known as pawn, और इसको हम नाम देते हैं, इसलिए इन पार्टीज का नाम हो जाता है प्लेजर या प्लेजी, दूसरा इनका नाम हो जाता है पॉनर या पोनी। अच्छा, एक बात हमने बताया था कि चलो इसी बहाने चेक भी हो जाएगा कि आप लोग सुन से सुन पा रहे हैं कि नहीं। एक चीज का जवाब दीजिए, हमने प्लेज का एक सेक्शन नंबर याद किया था कि प्लेज कौन से सेक्शन में डिफाइंड है, बताइए कौन से सेक्शन में डिफाइंड था प्लेज हमारा। चलिए फटाफट से जवाब दीजिए। जवाब आने शुरू हो गए मेरे पास कि सर 172 एग्जैक्टली जो हमारा प्लेज है it was defined under section 172। Exact definition मैंने आप, आप लोगों के साथ कवर नहीं की थी, स्टिल मैंने आपको मोटा मोटा आइडिया दे दिया कि 172 में प्लेज डिफाइन है। और एक प्लेज क्या होती है, एक बेलमेंट ही होती है जहां वेरी पर्पस क्या होता है, security for payment of debt और परफॉर्मेंस ऑफ प्रॉमिस। यहां पर लगभग हमने लास्ट क्लास में किया था, जिसके बाद मैंने आपको एक क्वेश्चन पूछा था और हमारा बीच में वो अधूरा रह गई थी बात कि पावर डिस्ट्रप्शन की वजह से। मैंने इसी एग्जाम्पल को कंटिन्यू किया था कि मान लीजिए एक मिस्टर ए हैं, ये एक मिस्टर बी के पास जाते हैं और कोई हाउस पेपर्स, प्रॉपर्टी के पेपर डिलीवर करके आते हैं और उसके बदले लोन लेके आते हैं। क्वेश्चन मैंने आपसे ये पूछा था कि क्या ये जो डिलीवरी दी जा रही है हाउस पेपर्स की या घर के कागज की, क्या हम इसको भी बेलमेंट की कैटेगरी में या दूसरी भाषा में इसको भी प्लेज की कैटेगरी में डाल सकते हैं? और यहाँ पे आप, जो मैंने बच्चों से उसमें क्लास अटक गई थी तो मेन हमारे पास जवाब ये आया था कि नहीं सर, इसको हम बेलमेंट नहीं बोल सकते, इसको हम प्लेज नहीं बोल सकते। रीजन बीइंग कि यहां पर जो चीज डिलीवर हो रही है वो गुड्स नहीं है, वो इमूवेबल प्रॉपर्टी है। कुछ बच्चों ने मुझे ये जवाब दिया था। अब आप मुझे ये बताइए कि आपने ये गुड्स की डेफिनेशन कहां पढ़ी है? आपने जो मुझे ये ज्ञान बांटा कि सर ये गुड्स नहीं है, ये इमूवेबल प्रॉपर्टी है, ये कहां से डेफिनेशन आ रही है कि जहां आप कह रहे हैं कि घर के कागजात गुड्स नहीं है, हमने गुड्स कहां पढ़ा था? किसी को सेक्शन नंबर भी याद हो तो बहुत अच्छी बात है। एक जवाब आ गया है मेरे पास, दो बच्चों के जवाब आ गए हैं सेक्शन के साथ। सर 2 क्लॉज 7 में पढ़ा था, बहुत अच्छी बात है, आपको सेक्शन नंबर भी याद है। 2 क्लॉज 7 में पढ़ा था हमने सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट के अंदर, जहां हमने गुड्स को डिफाइन किया था। और गुड्स की डेफिनेशन हमने किस हिसाब से पढ़ी थी? Goods means every kind of movable property. आगे बहुत सारी बातें लिखी थी। Goods means every kind of movable property other than actionable claim and money and include stocks and shares, growing crops, growing crops, grass, things attach to land. और पर्पस क्या होता था कि इनको बेचने से पहले से यहाँ पे अगर आप डिटैच कर लेते हैं जमीन से तो उनको हम क्या बोलते थे कि ये गुड्स हैं। तो मैं अभी पूरी डेफिनेशन का जरूरत मुझे नहीं है, मैं सिर्फ उसके इनिशियल वर्ड्स पे जा रहा हूं। गुड्स आर या goods means every kind of movable property. तो अगर मैं यहां से बात करता हूं बेटा, गुड्स के बारे में हमने डिलीवरी का पॉइंट खत्म कर लिया है, अब मैं गुड्स की डिटेल डिस्कशन करने जा रहा हूं। आप देख रहे हैं हम एक डेफिनेशन के ऊपर कितनी डिटेल में डिस्कशन कर रहे हैं। अब हम आ रहे हैं गुड्स की डिस्कशन पे, और गुड्स डिफाइन था हमारा 2 clause 7 of sales of goods act में, तो हमें गुड्स की डेफिनेशन वहीं से उठानी पड़ेगी। 2 clause 7 of sales of goods act हमारे पास आया था इसमें, और हम हमें इसे बोलता है goods means every kind of movable property.
Goods means every kind of movable property. तो आपने देखा था जितने एग्जाम्पल मैंने अभी तक आपको दिए, मैंने अपनी कार दी, मैंने अपनी रिंग दी, मैंने पेन दिया, मैंने गोल्ड दिया, सब चीजें क्या थी ऑटोमेटिकली गुड्स की डेफिनेशन में फॉल करती जा रही थी। और अब मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया है कि सर एक मिस्टर ए हैं, इन्होंने हाउस के पेपर डिलीवर किए हैं और उसके बदले ये वहां से लोन लेके आए हैं। क्या इसको अब हम प्लेज बोल सकते हैं? Can this be known as pledge? The answer is no, इसको हम प्लेज नहीं बोल सकते बिकॉज हाउस के पेपर। अच्छा एक चीज, किसी बच्चे को ये डाउट आ रहा है कि सर पेपर तो अपने आप में मूवेबल प्रॉपर्टी है ना, क्या हम पेपर के अगेंस्ट लोन ले रहे हैं? क्या इस केस में आप जब वेयर हाउस की चाबी देके आ रहे थे आप चाबी के अगेंस्ट लोन ले रहे थे? नहीं, वो चाबी वो सिंबलिक, ये पेपर आर सिंबलिक, सिंबलिक इनके पीछे क्या छुपा हुआ है? उसके पीछे बेटा चाबी के पीछे गुड्स छुपे हुए थे, गोडाउन में पड़ा हुआ सामान छिपा हुआ था, लेकिन इन कागज के पीछे क्या छुपा हुआ है? इन कागज के पीछे इमूवेबल प्रॉपर्टी छुपी हुई है और इसलिए हम इसको प्लेज की कैटेगरी में नहीं डाल सकते। अच्छा सर फिर ये बेलमेंट नहीं, अच्छा ये प्लेज नहीं है तो क्या ये ऑटोमेटिकली मैं कह सकता हूं ये बेलमेंट नहीं है? क्या मैं ऑटोमेटिकली कह सकता हूं कि ये बेलमेंट नहीं है? अगर ये प्लेज नहीं है तो क्या ये ऑटोमेटिकली है कि ये बेलमेंट नहीं है? क्या ये बेलमेंट की कैटेगरी में आ सकता है? जो चीज प्लेज नहीं होती क्या वो ऑटोमेटिकली हमेशा ही हम कह सकते हैं बेलमेंट नहीं होती? क्या कोई ऐसी प्लेज हो सकती है, दिमाग लगाइए, क्या कोई ऐसी प्लेज हो सकती है जो बेलमेंट ना हो? कोई ऐसी प्लेज जो बेलमेंट ना हो? नो बेटा, ऐसी कोई प्लेज नहीं हो सकती बिकॉज प्लेज की डेफिनेशन ही क्या बोलती है? Pledge is a kind of bailment, बात खत्म। तो अगर ये प्लेज नहीं है तो ऑटोमेटिकली ऑब्वियसली बात है ये बेलमेंट नहीं होगी बिकॉज प्लेज एक एग्जाम्पल है बेलमेंट का। तो सर फिर ये क्या है? दुनिया में तो बेटा आप समझेंगे आपको एक ही भाषा मिलेगी। अगर आप किसी से बात करेंगे ना, वो आपको कहेगा मैं अपना गोल्ड गिरवी रखाया, मैं अपने गोडाउन में पड़ा हुआ सामान गिरवी रखाया और मैं अपना घर गिरवी रखाया। अगर आप इसकी बात दुनियादारी की भाषा लिखेंगे तो तीनों बात, बातों में वो एक ही चीज कह रहा होगा। लेकिन आप यहां डिफरेंस निकाल के बैठ गए कि सर गोल्ड दे के आया है तो प्लेज है, आ, वेयर हाउस का, का की दे के आया है तो प्लेज है, लेकिन घर के पेपर दे आया तो प्लेज नहीं है। फिर क्या है ये प्लेज नहीं है? तो बाहर तो दुनिया कहती है ये गिरवी रख के आए हो, तो क्या हमारे पास इसके लिए कोई और नेम है? यस बेटा, इसके लिए और नेम है और बच्चों ने वो नाम देना भी शुरू कर दिया है। सर इसको ना मॉर्टगेज बोलते हैं।
अच्छा, आप में से कितने बच्चों को प्लेज और मॉर्टगेज में डिफरेंस क्लियर है कि प्लेज क्या होता है और मॉर्टगेज क्या होता है? वैसे मुझे उम्मीद नहीं है आप लोगों को ज्यादा तक को क्लियर होगा, मारोगे भी तो तुक्के मारोगे। अब अच्छा, मैं थोड़ा सा सिलेबस से बाहर जा रहा हूं, मैं ये बातें यहाँ क्लियर कर देता हूं क्योंकि ये टर्म्स क्लियर होनी चाहिए आपको। बेटा जब भी आप किसी चीज के अगेंस्ट लोन लेते हैं, किसी चीज के ऊपर सिक्योरिटी क्रिएट करके लोन लेते हैं, लॉ को क्या, लॉ ऑफ सिक्योरिटी को वो बाहर जो आप उस प्रॉपर्टी के ऊपर क्रिएट करके आते हैं उसके लिए नाम क्रिएट देता है, आपने प्रॉपर्टी पे चार्ज क्रिएट किया है, आपने प्रॉपर्टी पे चार्ज क्रिएट किया है। अकाउंट्स में शायद आप लोगों ने टर्म कहीं पढ़ी होगी क्वेश्चंस वगैरह में, the debentures were charged against this assets, या आपने चार्ज क्रिएट कर लोन, लोन क्रिएट किया। तो चार्ज क्या होता है? चार्ज एक जनरल टर्म है। चार्ज क्या होता है कि जब आप किसी प्रॉपर्टी के अगेंस्ट, मूवेबल प्रॉपर्टी हो या इमूवेबल प्रॉपर्टी हो, उसके अगेंस्ट जाके उसको सिक्योरिटी रख के लोन लेके आते हैं, कोई डेट लेके आते हैं, तो हम क्या कहते हैं, आपने प्रॉपर्टी पे क्या क्रिएट कर दिया, चार्ज क्रिएट कर दिया। अब हमारे पास बात निकल के आती है कि जो चार्जेस होते हैं, जो आप ये चार्ज क्रिएट करते हैं, ये चार्ज बेसिकली दो कैटेगरीज में जा सकते हैं, यानी कि दो तरह से क्रिएट किए जा सकते होते हैं। या तो ये चार्ज क्रिएट होंगे बेटा मूवेबल प्रॉपर्टीज के ऊपर। अगेन मैं बता रहा हूं बेटा इस चैप्टर से रिलेटेड नहीं है, लेकिन हमारे कंपनी लॉ के सिलेबस में ये चीज आती है तो मैं यहीं क्लियर कर देता हूं कि जो चार्जेस होते हैं ये मूवेबल प्रॉपर्टी पे क्रिएट हो सकते हैं, ये इमूवेबल प्रॉपर्टी पे क्रिएट हो सकते हैं। अच्छा, और अगर मूवेबल प्रॉपर्टी पे भी क्रिएट होते हैं ना बेटा, तो मूवेबल प्रॉपर्टी में ये दो तरह से क्रिएट होते हैं। मैं आपको दो एग्जांपल देता हूं। पहला एग्जांपल, जहां एक मिस्टर ए हैं, वो बैंक से लोन लाते हैं और उस बैंक को लोन के बदले गोल्ड दे आते हैं, मूवेबल प्रॉपर्टी दे के आ रहे हैं और उसके अगेंस्ट लोन लेके आ रहे हैं, ऑब्वियसली दिस इज प्लेज। दूसरा तरीका यह है कि आपने बेटा एक गाड़ी ली, एक कार ली और उस कार का लोन कराया। क्या वो कार का लोन जो आप लेते हैं, क्या वो कार के अगेंस्ट सिक्योर्ड होता है? द आंसर इज यस, वो कार के अगेंस्ट सिक्योर होता है। लेकिन क्या आप कार बैंक को दे आते हैं? क्या आप कार बैंक को दे आते हैं? तो क्या ये प्लेज की डेफिनेशन में फॉल किया? किसी बच्चे ने अभी मुझे लिख के दिया था, मैं बड़ी देर से पढ़ रहा था, सर प्लेज मूवेबल प्रॉपर्टी पे होता है, मॉर्टगेज इमूवेबल प्रॉपर्टी पे होता है। तो ठीक है भैया, कार फिर मूवेबल प्रॉपर्टी है, आपने कार के अगेंस्ट लोन लिया, गाड़ी आपके पास है, चला आप रहे हो, लेकिन उसके अगेंस्ट लोन है, तो क्या ये प्लेज है?
नहीं। तो इसका मतलब हमारी ये डेफिनेशन कहनी गलत है कि सर मूवेबल प्रॉपर्टी के अगेंस्ट कोई भी लोन ले लो वो प्लेज होता है। हमने गोल्ड का एग्जांपल लिया, वो प्लेज की कैटेगरी में फॉल कर रहा था, लेकिन जैसे ही मैंने आपको कार का एग्जांपल दिया आप ये कहना शुरू कर देंगे कि प्लेज नहीं है, क्योंकि प्लेज की डेफिनेशन के हिसाब से गुड्स की डिलीवरी हो जानी चाहिए बेली के पास। गाड़ी की डिलीवरी अगर बैंक को दिया होगा तो फिर लोन लेने का फायदा क्या? आपने गाड़ी पर पैसे लिए, उससे गाड़ी ली और गाड़ी जाके बैंक के आगे खड़ी कर दी, लो रखो अपनी गाड़ी, क्या फायदा उस चीज का? तो आप समझेंगे इसको हम प्लेज कैटेगरी में नहीं डाल सकते। डिफरेंशिएट करते हैं बेटा, मैंने आपको कहा था आपको ज्यादा क्लैरिटी नहीं आएगी, तो हमने क्या देखा भैया, मूवेबल प्रॉपर्टी के केस में दो तरह की बातें हो सकती हैं। या तो जो पोसेशन है इज गिवन टू क्रेडिटर, आपका जो बैंक है या जिससे भी आप लोन लेके आ रहे हैं क्रेडिटर को, उसको आप गुड्स की पोसेशन दे देते हैं। दूसरे केस में possession is not handed over, possession is not handed over. इन दोनों के लिए बेटा नाम होता है, ये तो हमें समझ आ गया। इसका एग्जांपल हमने लिया गोल्ड लोन का कि गोल्ड के अगेंस्ट आप दिया है, और इसके हमने डेफिनेशन के हिसाब से पढ़ लिया कि इसको तो प्लेज बोलते हैं, इसको दूसरी भाषा में पॉन बोलते हैं, और ये सेक्शन 172 ऑफ इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट से निकल के आता है। दूसरे को क्या बोले कि possession is not handed over, जहां मैं कार का एग्जांपल लेके बैठ गया। इसके लिए बेटा एक वर्ड यूज किया जाता है hypothecation. This is known as hypothecation. This might be a new word for you. कुछ बच्चों ने शायद सुना हो, कुछ ने शायद ना सुना हो। हाइपोथिकेशन, हाइपोथिकेशन में क्या होता है, आप मूवेबल प्रॉपर्टी के अगेंस्ट ही लोन लेते हैं, उस मूवेबल प्रॉपर्टी पे अपने क्रेडिटर का चार्ज भी क्रिएट कराते हैं, लेकिन वो क्रेडिटर आपको ये अलाउ करता है कि जाइए इस प्रोडक्ट को यूज कर लीजिए, उसको हम नाम दे देते हैं हाइपोथिकेशन। अब बेटा जिन लोगों ने, जिन लोगों के अपने पेरेंट्स वगैरह से पूछेगा, अगर आपने कार लोन लिया हुआ है, आपकी गाड़ी लोन पर है, तो उसकी आरसी उठाइएगा, उस आरसी के ऊपर आपको छोटा छोटा लिखा हुआ मिलेगा hypothecated with PNB bank, hypothecated with Axis bank, जो भी उसका नाम होगा। The correct word for this is hypothecation. और थर्ड हमारे पास आ गई इमूवेबल प्रॉपर्टी। अच्छा, क्या इमूवेबल प्रॉपर्टी में भी ये दो केस बन सकते हैं कि इमूवेबल प्रॉपर्टी की पोसेशन दे दी गई हो और इमूवेबल प्रॉपर्टी की पोसेशन ना दी गई हो? क्या लोन लेते समय इमूवेबल प्रॉपर्टी में भी ये केस बन सकता है कि आपकी, आपने पोसेशन हैंड ओवर कर दी हो और आपने पोसेशन हैंड ओवर ना करी हो उसकी क्रेडिटर को? नहीं सर, इमूवेबल प्रॉपर्टी में ऐसा कभी नहीं होता। कभी ऐसा नहीं होता कि हम घर पे लोन लें और घर जाके बैंक के मैनेजर को दे दें कि भैया आप रह लो इसके अंदर, ऐसा कभी भी नहीं होगा वहां पर। जब भी आप इमूवेबल प्रॉपर्टी लेंगे, इमूवेबल प्रॉपर्टी में हमेशा पोसेशन नहीं दी जाएगी सामने वाले को, हमेशा पोसेशन आप अपने पास रखेंगे और इस केस में आप हमेशा कुछ ना कुछ कागज वगैरह डिलीवर करेंगे। तो इस केस में कभी दो केस बनते ही नहीं। और इस केस में बेटा जब इमूवेबल प्रॉपर्टी के अगेंस्ट चार्ज किया जा रहा होता है उसको नाम दिया जाता है मॉर्टगेज। तो हमने आप समझेंगे तीन वर्ड्स क्लियर कर लिए, प्लेज, हाइपोथिकेशन और मॉर्टगेज। आई थिंक अब ये वर्ड्स क्लियर होंगे। दुनिया बेटा तीनों को ही गिरवी रखना बोलती है। किसी से बाहर जाके पूछिएगा आपने हाइपोथिकेशन किया है, प्लेज किया है या मॉर्टगेज किया होगा, बेवकूफ मत बोल बनाओ, तीनों ही केस में एक ही चीज होती है। दुनिया के लिए सब क्या है, गिरवी। लेकिन आप समझेंगे, आप लॉ स्टूडेंट हैं, आपको तीनों में एग्जैक्ट डिफरेंस पता होना चाहिए कि एक प्लेज होता है, एक हाइपोथिकेशन होता है और तीसरा मॉर्टगेज होता है। क्लियर हूं मैं यहां तक? आगे बढ़े, क्लियर है यहां तक सब कुछ? चलिए वापस आ जाते हैं बेटा अपने टॉपिक के ऊपर, थोड़ा सा भटक गए थे। हाँ जी, तो मैंने आपको बात की थी कि हम इमूवेबल प्रॉपर्टी की बात कर रहे हैं। इमूवेबल प्रॉपर्टी हमारी प्लेज की डेफिनेशन में फॉल नहीं कर सकती क्योंकि वो मॉर्टगेज होता है और बेटा मॉर्टगेज इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट डील नहीं करता। मॉर्टगेज के साथ हमारा immovable transfer of property act है, जो मैंने आपको वहां पे जिक्र किया था सेल्स ऑफ गुड्स पढ़ाते समय कि इमूवेबल प्रॉपर्टी के बारे में बातें ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट करता है। तो हमने यहां तक कंसेप्ट क्लियर कर दिया कि प्लेज वाली बात हमारे लिए क्लियर हो गई। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब मैं एक टॉपिक, एक एग्जांपल और जनरेट कर रहा हूं जहां पे लेट अस से बेटा एक मिस्टर ए हैं, ये एक मूवी देखने जाते हैं। मूवी देखने के लिए बेटा हॉल में पहुंचते हैं, मूवी हॉल में, वहां बाहर गाड़ी पार्क करते हैं। गाड़ी पार्क करते हैं एक पार्किंग के अंदर। गाड़ी वाला बेटा इनको एक रुपए एक पर्ची पकड़ा देता है जिसके ऊपर रेट टाइप लिखे होते हैं कि एक घंटे का तीस रुपया, उसके बाद हर घंटे का एडिशनल दस रुपया, वो पर्ची लेके आ जाते हैं। गाड़ी बेटा वहां खड़ी हुई है, ये पांच घंटे अपना दो तीन घंटे मूवी देखते हैं, उसके बाद मॉल वगैरह में डिनर वगैरह करते हैं, पांच घंटे बाद जाते हैं, उसका पैसा पे करते हैं और वो गाड़ी इनको वापस हैंड ओवर कर दी जाती है। क्वेश्चन ये उठता है, क्या ये जो ट्रांजैक्शन हुई है पांच घंटे तक, क्या ये बेलमेंट की ट्रांजैक्शन है? Is this bailment? आप पार्किंग में गए, आपने गाड़ी खड़ी करी, उसने आपको एक पर्ची पकड़ा दी, आप अंदर मॉल में घूम रहे हैं, पांच घंटे बाद आए, आपने पर्ची उसको वापस दी, गाड़ी स्टार्ट करी, घर चले गए। Is this bailment?
सर बेटा कुछ बच्चे कह रहे हैं यस बेलमेंट है, कुछ बच्चे कह रहे हैं नो सर ये बेलमेंट नहीं है। मैंने कल भी बोला था अगर कुछ नो वगैरह लिखते हो तो कोमा लगा के आंसर भी दे दिया करो साथ में, लेकिन नहीं, हम तो सर यस और नो ठोकने में माहिर हैं। चलिए इसी एग्जाम्पल को थोड़ा सा चेंज करता हूं। बेटा ये मिस्टर ए हैं, ये एक मॉल में मूवी देखने गए, पार्किंग में गए, पार्किंग में गाड़ी पार्क करी, वहां उन्होंने उसको पर्ची दी। जैसे बेटा गाड़ी से निकलने वाले थे एक कॉल आ गई, इंपॉर्टेंट कॉल थी, कोई ऑफिस से कॉल थी। उन्होंने कहा हमें सर आपसे कुछ बात करनी है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू। इन्होंने वहीं ऑफिस का एक लैपटॉप खोला गाड़ी के अंदर, इनको पता ही नहीं चला बेटा वहीं उस, उस वो, वो कॉल करते करते ही लगभग दो घंटे बीत गए। इन्होंने कहा अब क्या मूवी देखूं, अब तो मूवी के लिए लेट हो गया। इन्होंने गाड़ी वापस घुमाई, इस दो घंटे के यहाँ गाड़ी खड़ी करने के चार्ज दिए और वापस घर चले गए। क्या ये बेलमेंट है? दोनों में अंतर समझ पा रहे बेटा? एक एक में क्या हुआ, वो गाड़ी को खड़ा करके मूवी मूवी में घूमने चला गया, एक में वो गाड़ी के अंदर बैठा रहा। क्या दोनों में दोनों बेलमेंट है? एक बेलमेंट है, एक बेलमेंट है, एक बेलमेंट नहीं है। इसका बेटा मैं आपको आंसर देता हूं, ये दोनों ही केसेस में बेटा ये बेलमेंट नहीं है। रीजन बीइंग, क्योंकि जब यहां पर आपने गुड्स सामने वाले को दिए, पार्किंग वाले को दिए, लॉ कहता है ये डिलीवरी है ही नहीं। बिकॉज डिलीवरी का मतलब होता है सामने वाले को गुड्स की पोसेशन दे देना। और जब पार्किंग लॉट में आप गाड़ी खड़ी करके मॉल चले गए, गाड़ी की चाबी आपकी जेब में, आपने गाड़ी वहां पार्क कर रखी है, उस केस में आप समझेंगे बेटा वो पार्किंग वाला उस गाड़ी को एक इंच हिला भी नहीं सकता वहां से। तो लॉ कहता है इसकी पोसेशन कैसे हो गई? आप कैसे कह सकते हैं पार्किंग वाले को पोसेशन दी हुई है? और दूसरा केस तो और महान, आप उस गाड़ी के अंदर खुद ही बैठे हुए हैं, वहीं पे बैठ के अपना काम किए चले जा रहे हैं, तो किस बात की पोसेशन की हैंडओवर? आप तो सिर्फ उस जगह पर खड़े हुए हैं और सामने वाला आपको उस जगह का किराया ले रहा है। बेटा उसने जगह किराए पे दी है, उसने आपसे गुड्स नहीं लिए हैं। आप इस बात को अब समझें, मैं एक डिफरेंशिएट क्रिएट कर रहा हूं कि गुड्स की पोसेशन दे देना और गुड्स की कस्टडी दे देना, दोनों में जमीन आसमान का अंतर होता है। जब आप चाबी एक जगह गाड़ी खड़ी करके चाबी जेब में डालकर उसकी हैंड ब्रेक खींचकर चले गए मॉल के अंदर, आपने गुड्स की कस्टडी भले दे दी हो, वो गुड्स आपके पास नहीं रहे, अब सामने वाले की कस्टडी में है, लेकिन वो उसकी पोसेशन में नहीं है। इससे एक चीज समझ आ रही होगी कि शायद पोसेशन कस्टडी के साथ साथ कुछ और भी मांगती है, शायद उसके अंदर सामने वाली पार्टी का उस गुड्स के ऊपर थोड़ा सा कंट्रोल आना भी जरूरी है कि वो लगे कि उसके पास आ गए हैं, तब हम कहते हैं पोसेशन गई है, नहीं तो हम क्या कहते हैं कस्टडी गई है। अब मैं इस एग्जांपल को बदलता हूं। आप एक मॉल में गए, आप बड़े बेटा वहां बड़े स्टाइल से उतरे, वेले पार्किंग थी, उसने आपको पर्ची पकड़ाई, आपने गाड़ी की चाबी गाड़ी के अंदर छोड़ी, दरवाजा खुला छोड़ा, अपना पर्स जेब में डाला और चल दिया मूवी देखने के लिए। क्या अब ये पोसेशन की हैंडओवर हो जाएगी? क्या अब ये पोसेशन की हैंडओवर हो जाएगी? पहले केस में और दूसरे केस में क्या आपको डिफरेंस समझ आ रहा है? पहले केस में आपको ये लग रहा होगा कि सर शायद उस व्यक्ति का गाड़ी पे कंट्रोल नहीं था, और दूसरे केस में जहां आप वेले में गाड़ी दे आए उस केस के अंदर आप समझेंगे पूरा कंट्रोल अब उसके पास है। आप पूरी तरह उसको गाड़ी पकड़ाते हैं, वो दिन में चार बार उसको आगे करता है, पीछे करता है, किसी और की गाड़ी आती है, आपकी गाड़ी निकालता है, उसकी गाड़ी लगाता है, आपको कुछ नहीं पता होता। आप तीन घंटे के बाद आते हैं, वो आपको गाड़ी वापस पकड़ा देता है। तो आप इसके में समझेंगे यहां पोसेशन हैंडओवर हुई थी, पहले केस में पोसेशन हैंडओवर नहीं हुई थी। तो बेसिकली मैं डिफरेंशिएट क्या क्रिएट कर रहा हूं कि जब मैं डिलीवरी बोलता हूं तो डिलीवरी मींस आपको सामने वाले को गुड्स की पोसेशन देनी है, मियर कस्टडी दे देना गुड्स की डिलीवरी नहीं होती। जब आप सिर्फ कस्टडी देते हैं उस केस में सिर्फ हम ये नहीं कह सकते कि बेलमेंट हो गई है, custody has to be accompanied by some control over those goods. जब आप उसको पोसेशन बोलना शुरू कर देंगे तब हम कहना शुरू करेंगे कि गुड्स की डिलीवरी हो गई है इस केस के अंदर। तो यहां मैंने आपको एक पॉइंट और टच कराया कि जब हम कहते हैं डिलीवरी करनी है गुड्स की तो there has to be a transfer of possession of the goods, mere transfer of custody of the goods will not amount to bailment. उस केस में आप उस चीज को बेलमेंट नहीं कह सकते हैं। इसका एग्जांपल फिर और क्रिएट करते हैं। आप बेटा बैंक में गए और उस बैंक के पास एक लॉकर लिया और उस लॉकर के अंदर अपनी कुछ ज्वेलरी रखा है। Is this bailment? Bank के पास एक लॉकर लिया, लॉकर के अंदर अपनी ज्वेलरी रखा है, क्या ये बेलमेंट है? अब आप मतलब इसमें कुछ बच्चे इस बात को समझ पा रहे होंगे कि जब आप लॉकर बैंक के पास रख खोल के आते हैं, उस लॉकर को ऑपरेट करने का सिस्टम क्या होता है? क्या लॉकर की चाबी बैंक के पास होती है? क्या बैंक आपकी मर्जी के बिना उस लॉकर को खोल सकता है? क्या उनको पता होता है लॉकर के अंदर क्या रखा हुआ है? इन तीनों जवाब का बेटा, इन तीनों सवालों का आंसर है नहीं। बैंक आपकी मर्जी के बिना लॉकर खोल नहीं सकता, बैंक को यह भी नहीं पता होता कि लॉकर के अंदर रखा क्या हुआ है। लॉकर की चाबी आपके पास होती है, कुछ केसेस में एक आपके पास होती है, एक बैंक के पास होती है। आप जब चाहते हो बैंक कहता है हाँ मैं ऑपरेट करवाता हूं, आइए आप देखिए आपके पास क्या है, और खोल के चुपचाप बाहर चला जाता है। वो देखता तक नहीं उसके अंदर आप क्या रख रहे हैं, उसके अंदर आप गोल्ड रख रहे हैं, उसके अंदर आप कैश रख रहे हैं, उसके अंदर आप ड्रग्स रख रहे हैं, या उसके अंदर आप हथियार डाल रहे हैं, उसको कोई लेना देना नहीं होता। वो कहता है मुझे ना पता इसके अंदर क्या है, क्योंकि वो कभी ये कह ही नहीं रहा होता कि उसके अंदर जो गुड्स रखे हुए हैं उसकी पोसेशन मैं ले रहा हूं। बेटा अगर वो पोसेशन ले रहा होता ना, वो बेली बन रहा होता ना, तो वो मजाल है आपको की खोलने के बाद अपने बाहर चला गया होता, वो वहीं खड़ा हो जाता, दिखाओ क्या रख रहे हो अंदर। कल को आप कहोगे इसके अंदर 10 करोड़ के सोने पड़ा था और कहा पता चला रखा हुआ नहीं है, दिखाओ कहां रखा है आपने इसके अंदर। तो आप प्रैक्टिकली समझेंगे इस केस में भी क्या होता है, आप कस्टडी देते हैं गुड्स की, लेकिन पोसेशन हैंड ओवर नहीं कर देते हैं उसको। और इस केस में भी इसलिए हम इसको कहते हैं कि ये आपकी बेलमेंट की कैटेगरी में नहीं आता। सर फिर ये क्या है? बेटा ये रेंट पे लॉकर लेना है, आप रेंट जगह किराए पे लेते हैं, इसलिए आपने देखा होगा आपने कहीं ना कहीं लिखा होता है लॉकर रेंट, आप लोगों ने पहले देखा होगा रेंट, लॉकर रेंट बोलते हैं। देखिए कितना सही वर्ड उन्होंने चूज किया है, वो लॉकर रेंट बोलते हैं। वो कहते हैं भैया हमें आपने जगह किराए पर दी है। और सेम कहानी यहां होती है जहां पार्किंग में गए थे और चाबी आपके हाथ में थी। ये जो 30 रुपया घंटा आप दे रहे हैं ये क्या है बेटा? ये पार्किंग स्पेस का रेंट है। वो ये कभी नहीं कहते कि पार्किंग स्पेस में गाड़ी लगाइए और गाड़ी छोड़ के चले जाइए, वो कहते हैं बैठे रहिए अंदर, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। सपोज करिए बेटा मैंने वहीं पे लैपटॉप खोला, वहीं पे मूवी देखी, एसी चलाया, मस्त कोल्ड ड्रिंक पी के वहीं 3 घंटे मूवी देख के आ गया। मैंने कहा कोई सड़क का ट्रैफिक की टेंशन नहीं, पार्किंग में बैठा हूं आराम से। बाहर निकला, उसने कहा सर 3 घंटे हो गए, 30 रुपए पहले घंटे के, उसके बाद 10 रुपए हर एडिशनल घंटे के, 50 रुपए दे दीजिए। ये 50 रुपए क्या है? ये उस जमीन के टुकड़े का रेंट है। ये ट्रांजैक्शन रेंट की ट्रांजैक्शन थी, ये ट्रांजैक्शन बेलमेंट की ट्रांजैक्शन नहीं थी। हाँ, जब वैले हो जाता है तो उस केस में क्योंकि गुड्स की पोसेशन चली जाती है सामने वाले के पास, पर्टिकुलर पर्पस के लिए गई है कि वो गुड्स का ध्यान रखेगा, वो गुड्स की पार्किंग करेगा जब तक आप वापस नहीं आ जाते, वो बेलमेंट बन जाती है। ऐसी जब आप लॉकर की बात करते हैं तो लॉकर के अंदर ज्वेलरी रखना, इस केस में भी हम ये नहीं कह सकते कि ये बेलमेंट है। Reason being again the same कि यहां पोसेशन नहीं जा रही है, यहां सिर्फ कस्टडी जा रही है गुड्स की। अच्छा, अब एक चीज का जवाब मुझे और दीजिए बेटा। एक मिस्टर ए हैं, ये बैंक के पास एक सेविंग्स अकाउंट खुलवाते हैं और इस सेविंग अकाउंट के अंदर जाकर 50,000 रुपीस कैश जमा करा के आते हैं। क्या ये बेलमेंट है?
फिर वही yes no yes no, reason का कोई अता पता नहीं होता। सेविंग अकाउंट के अंदर बेटा कैश जमा करा के आना क्या बेलमेंट है? सिर्फ एक तरीका काम करें, सिर्फ जो डेफिनेशन है उसको दोबारा पढ़ लें। लॉ में एक बात हमेशा ध्यान रखा कीजिए, जब भी किसी चीज की आपको जवाब देना हो लॉ को दोबारा एक बार जरूर पढ़ लें, वो आपको अपने अंदर से जवाब निकाल के देगा। आपने एक सेविंग अकाउंट के अंदर पचास हजार रुपए का कैश जमा कराया या पचास हजार रुपए जमा कराए, कैश को छोड़िए, चेक भी हो सकता है, कैश भी हो सकता है, क्या ये बेलमेंट है? एक बच्चे का बेटा ये कहना है कि सर यहां ना कॉन्ट्रैक्ट ही नहीं हुआ है। बेटा सेविंग का खाता खुलवाना कॉन्ट्रैक्ट ना होना होता है? कभी सेविंग का खाता खुलवा के देखा है? कितने कागज साइन करा लेते हैं वो आपसे? बेसिकली क्या कॉन्ट्रैक्ट है कि हम आपके पैसे अपने पास रखेंगे, आपको चार परसेंट इंटरेस्ट देंगे, जब पैसे कहोगे उस दिन तक उस, उस दिन आपको निकाल के वापस दे देंगे। पूरी तरह कॉन्ट्रैक्ट है। इसका रीजन क्या है? बेटा कुछ बच्चों ने रीजन ढूंढना शुरू कर दिया है, सर ये जो है ना ये गुड्स ही नहीं है, टू क्लॉज सेवन की definition, this are not goods. और अगर ये गुड्स नहीं है तो आगे डेफिनेशन पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। इस केस में मैं साफ-साफ कह सकता हूं money is not goods. Cash, cheque, draft, ये सब मनी की कैटेगरी में आ जाते हैं और मनी गुड्स नहीं होती। टू क्लॉज सेवन की डेफिनेशन हमने फिर से सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट पर वापस आ गए। Money includes every kind of movable property other, sorry, goods includes every kind of movable property other than money and actionable claim. तो इसको हम बेलमेंट नहीं बोल सकते। रीजन बीइंग कि जो मनी होती है जो वो गुड्स की कैटेगरी में नहीं आती, और क्योंकि यहाँ गुड्स नहीं दिए जा रहे हैं तो उस केस में हम ये नहीं कह सकते हैं कि यहाँ बेलमेंट हुई है। चलिए अब मैं थोड़ा सीए इंटर वाला क्वेश्चन बनाता हूं। बेटा आपसे वो सेम कहानी पूछता है कि सर एक मिस्टर ए हैं, उन्होंने जाकर बैंक के पास एक सेविंग अकाउंट खुलवाया, उस सेविंग अकाउंट के अंदर फिफ्टी थाउजेंड रुपीज उन्होंने जाके डिपॉजिट कराए। पहला पार्ट वो पूछता है is the above transaction an example of bailment? आप लिखेंगे no sir, it is not a transaction of bailment, reason being because money is not goods as per the definition of sales of goods है टू क्लॉज सेवन में, और क्योंकि ये गुड्स नहीं है इसके इसलिए हम इसको बेलमेंट नहीं बोल सकते। Foundation का क्वेश्चन बेटा यहां रुक जाता, ये इंटर है, यहां वो नीचे एक सेकंड पार्ट डालता है, assuming money is goods will your answer be different? Assuming money is goods will your example, will your answer be different? क्या आंसर बदल जाएगा?
क्या हम ये कह सकते हैं कि अगर मनी गुड्स होती, एक मिनट के लिए मान लेते हैं बेटा, छह महीने पहले तक भी तो मानते ही थे, सेल्स ऑफ गुड्स के छह महीने पहले ही तो पढ़ा है आपने सिर्फ, तब तक भी तो आप मनी को गुड्स मानते ही थे, तो आपको आपको पता चला कि मनी गुड्स नहीं होती। अगर मैं ये कह देता हूं कि मनी गुड्स है एक मिनट के लिए, सेकंड पार्ट के लिए जूम कर लीजिए एक बार, भूल जाइए सेल्स ऑफ गुड्स के डेफिनेशन को, क्या आपका आंसर बदल जाएगा? बेटा कोई कह रहा है डिलीवरी नहीं हुई, कोई कह रहा है आंसर बदल जाएगा, वो कह रहा है यस आंसर बदल जाएगा। अब इसमें बेटा प्रॉब्लम क्या आएगी? डिलीवरी हुई है, बिल्कुल बिल्कुल डिलीवरी हुई है। ये जो नालायक बच्चा बोल रहा है डिलीवरी नहीं हुई है, मुझे समझ नहीं आ रहा है इसको कौन सी डिलीवरी समझ नहीं आ रही, इसके अंदर नहीं हुई है। बैंक को पैसे देके आ रहे हो, उससे ज्यादा और क्या डिलीवरी होने वाली है भाई? बैंक आपके वो पैसा रख के बैठा हुआ है सारा दिन, उसी के अंदर से लोन बांट देता है लोगों को, पूरी कंट्रोल है मनी के ऊपर। डिलीवरी डिलीवरी है, क्यों नहीं है डिलीवरी? सर पर्टिकुलर पर्पस के लिए हुई है, बिल्कुल पर्पस के लिए हुई है भैया। आप उस पर्पस को सेफ कस्टडी बोल सकते हो, आप उस पर्पस को इंटरेस्ट कमाना बोल सकते होते हो। दस कारण होते हैं जिसकी वजह से आप सेविंग अकाउंट बनाते हो, और ये कंडीशन भी होती है कि जब वो पर्पस पूरा हो जाएगा या जब आप मांगोगे वो पैसे आपको वापस दिए जाएंगे। दिक्कत क्या है बेटा, सेम गुड्स वापस नहीं होते सर, लेकिन ऑल्टर्ड तो होते हैं, ऑल्टर्ड तो होते हैं। मैंने बैंक में गया बेटा, बैंक में जाके पचास हजार रुपए जमा कराए और मुझे फोन आया कि नहीं नहीं मत कराओ। मैंने कहा मैंने तो करा दिए। मैंने उन्होंने कहा कोई बात नहीं वापस निकाल लो बेटा। मैं मैंने को कैशियर को कहा सर वो पचास हजार रुपए जो आपने मैंने भी जमा कराया ना वो वापस दे दो। बेटा वो आपको वापस दे देगा। आप उस कैशियर को कहते हैं मैंने अभी अभी पचास हजार रुपए जमा कराए हैं, मुझे वो पचास हजार रुपए वापस दे दो, क्या वो आपको वापस देगा पैसे? नहीं सर, वो बैंक पैसे वापस नहीं। बड़ा कमाल की बात है, ये कौन सा बैंक है जो आपको पैसे वापस नहीं देगा? देगा बेटा पैसे वापस, क्यों नहीं देगा? वो पचास हजार रुपए वापस देगा, लेकिन क्या वही नोट वापस देगा जो आपने उसको उस समय दिए हैं? हो ही नहीं सकता बेटा वो आपको वही नोट वापस दे दे। वो क्या कहेगा, अगले काउंटर पे जाइए सर, ये डिपॉजिट का काउंटर है, विड्रॉल का काउंटर वहां पर है, जाइए और वहां से ले लीजिए। और आप समझेंगे बेटा नोट बदल गए, आप कुछ नोट दे के आए थे और उसके बदले कोई और नोट मिल रहे हैं। मैं 500 और 100 के नोट की बात नहीं कर रहा हूं, वो भी हो सकता है कि आपने पांच पांच सौ के दिए हो, वो आपको 2000 और 100 के वापस कर रहे हो। हो सकता है आपने पांच पांच सौ की ही पूरी गड्डी बना के दी थी, उन्होंने आपको पांच पांच सौ की गड्डी ही वापस करी है पूरी की पूरी, स्टिल नोट अलग हैं। सर ये ऑल्टर्ड फॉर्म है, क्या हुआ, नोट ही तो बदले हैं, ऑल्टर्ड फॉर्म है, बराबर वैल्यू की तो हैं, सिर्फ कागज के टुकड़े ही तो बदले हैं। तो बेटा एक इनोवा के बदले दूसरी इनोवा मिल जाती है, वो तो ऑल्टर्ड नहीं थी।
तो फिर 500 के कुछ नोटों के बदले अगर दूसरे 500 के नोट मिल जाते हैं तो वो ऑल्टर्ड कैसे हो गई? जिस बच्चे के दिमाग में ये उठ रहा था कि सर ये ऑल्टर्ड होगा, ऑल्टर्ड नहीं है बेटा। एक 500 का नोट के बदले दूसरा 500 का नोट मिल जाना is not altered, it is different goods. अगर मैं मनी को गुड्स मानता हूं सर, तो फिर बेटा इससे आप समझेंगे, अगर मैं ये कहूं आपको कि मनी गुड्स है तो क्या उस केस में आप ये कह सकते हैं कि आपको, आप इसको बेलमेंट बुलाएंगे? The answer is still no, हमारा आंसर नहीं बदलेगा, लेकिन रीजनिंग बदल जाएगी। हम इस केस में क्या कहेंगे? इस केस में हम बोलेंगे कि though money may be goods, but in this case the goods which are being returned back are neither the same goods nor the altered form of same goods, they are different goods altogether, इसलिए इसको बेलमेंट नहीं बोल सकते। क्या पॉइंट दोनों क्लियर होते हैं बेटा? अगर वो पहला कुछ नहीं बोलता तो हम साफ-साफ कह सकते हैं वो गुड्स ही नहीं है, टू क्लॉज सेवन। और अगर दूसरे में वो कह देता है एक बार के लिए मानो ये गुड्स हैं, तो फिर हम दूसरी बात पकड़ेंगे उसकी, हम कहेंगे भैया इस केस में डिलीवरी भी होती है, पर्पस भी होता है, सब कुछ होता है, लेकिन जो पैसे वापस देते हो आप हमें वो कभी सेम नहीं होते, वो हमेशा इसका डिफरेंट गुड्स वापस आते हैं, इसलिए ये बेलमेंट नहीं होगी। बात क्लियर हो जाती है यहां तक? क्लियर होती है बात यहां तक? कहां भाग गए सारे के सारे? एक ही जवाब आ रहा है, yes sir, yes sir, yes sir, हो गया जी, हो गया। चलो यहां तक बात क्लियर होती है। अब एक लास्ट एग्जांपल और उसके बाद हमारे बेटा डेफिनेशन खत्म। देख लीजिए डेढ़ क्लास होने को आ गया, डेफिनेशन नहीं खत्म हो रही है 148 की। काम कम हो, इतनी देर में Foundation में एक चैप्टर निपटा देते थे पूरा का पूरा, यहाँ 148 पे टिके पड़े हैं। एक लास्ट एग्जांपल और जनरेट करता हूं बेटा। एक मिस ए है या ए और बी दो कह लेते हैं, दो फ्रेंड्स हैं, दोनों बेटा दोनों एक मार्केट में जाती हैं, पूरा शॉपिंग का प्लान करके गई हैं, आज दोनों गई हैं मिलके कि आज तो हम शॉपिंग करके आएंगे, सेल चल रही है आ, तो लास्ट में सीजन एंड सेल है, शॉपिंग करके आएंगे। बेटा लड़कियों में एक खासियत होती है, वो शॉपिंग की प्लानिंग करके जाती हैं, नालायक लड़कों की तरह नहीं होता। हमें घर वाले चार सामान लाने को बोलते हैं, हम दो भूल आते हैं। उनके पास प्रॉपर प्लानिंग होती है। उन्होंने प्लानिंग करी कि भैया मार्केट में जाएंगे, हमने ये ये चीजें लेनी है, पहले इसकी दुकान आएगी, फिर इसकी आएगी, तीसरी चौथी, इस सीक्वेंस में शॉपिंग करते हुए जाएंगे, सारा सामान लेके आएंगे। बेटा वो पहली शॉप पे गई, वहां उन्होंने लेटेस्ट से एक जीन्स पसंद करी और उसने वहां उन्होंने कहा हाँ हमें पसंद है, पेमेंट करी और ये जीन्स बेटा वहीं छोड़ दी। ये कहकर कि भैया हम आगे से और शॉपिंग करके आ रहे हैं, इसको हम ना वापसी में उठा लेंगे। बेटा ये आगे गई, इन्होंने आगे शॉपिंग शॉपिंग करी, वापसी में आई, इन्होंने वापसी में जीन्स उठाई और वापस घर आ गई। ये जो जीन्स यहां पर बेटा पड़ी थी शॉपकीपर के पास, जब तक ये वापस नहीं आई, क्या इसको बेलमेंट बोला जा सकता है? एग्जाम्पल समझ, पहले तो क्वेश्चन समझ आता है नालायकों। ये जो शॉपकीपर के पास जीन्स पड़ी हुई थी, जब तक ये गर्ल्स आगे शॉपिंग कर रही थी और इन्होंने वापस में उठाई ये ये जीन्स, क्या इसको बेलमेंट बोला जा सकता है?
बड़ा एक लड़का पूछ रहा है did did they buy the jeans? नहीं बेटा, ऐसे ही उठा के लेके घर वो, obviously they bought the jeans, तभी तो वापसी में जीन्स घर उठा के गई हैं। यस सर। अब किसी बच्चे को यहाँ ये फीलिंग आ रही है कि सर यहाँ डिलीवरी तो हुई नहीं, पहले भी सामान दुकानदार के पास ही पड़ा था, अब भी सामान उसी दुकानदार के पास पड़ा है, डिलीवरी कहां हुई? क्या ये डिलीवरी मिसिंग दिख रही है? क्या ये डिलीवरी मिसिंग दिख रही है? बेटा यहां डिलीवरी मिसिंग दिखेगी आपको, लेकिन ये फिर भी बेलमेंट है। इसका एक कारण है, क्योंकि आप प्रैक्टिकली समझें, पहले जब वो व्यक्ति गुड्स को रख के बैठा था वो ओनर की तरह रख के बैठा था। जैसे ही उन लड़कियों ने कहा कि सर मैडम आ गया सर, हमने ये जमे ये जीन्स पसंद है, उन्होंने पेमेंट करी और उनको उन्होंने बोला कि हम भैया आगे से घूम के आते हैं, आप इसको अपने पास पैक करके रखो। उसी समय बेटा उस दुकानदार का स्टेटस ओनर से किसमें कन्वर्ट हो गया, बेली से कन्वर्ट हो गया। और इसको बेटा उन्होंने स्पेसिफिकली डेफिनेशन में लिखा, सेक्शन 148 के नीचे एक एक्सप्लेनेशन लगाई। पहले आइए उस एक्सप्लेनेशन को पढ़ते हैं, फिर इसके बाद वापस आइएगा। पहली बार आज आपको बुक खुलवा लेता हूं जरा, देखें जरा बेटा 148 के नीचे पहले पेज पे ही आपको एक एक्सप्लेनेशन मिलेगी। जिसके पास बुक नहीं है पहले बात तो डाउनलोड कर लो भैया, और नहीं है तो सामने से पढ़ लो। पढ़ें जरा क्या लिखा हुआ है। If a person already in possession of goods of another contracts to hold them as bailee, he thereby becomes the bailee and the owner becomes the bailor of the goods, although they may not have been delivered by way of bailment. उन्होंने क्या कहा जी, एक पर्सन जो ऑलरेडी गुड्स के बेल में पोसेशन में था, ओनर की तरह पोसेशन में था, वो बेली के रूप में कन्वर्ट हो जाएगा अगर वो बेली की तरह गुड्स को होल्ड करने के लिए तैयार हो जाए, भले ही उसको गुड्स डिलीवर ना हुए हो। अब देखें क्या हूबहू इस एग्जाम्पल पे यह बात अप्लाई होती है। दुकानदार जो पहले ओनर की तरह गुड्स को रख के बैठा था, वो इस बात को मान जाता है कि अब मैं इसको बेली की तरह रख के बैठा होता हूं, तो वो बैठे बैठे बिना वहां कोई डिलीवरी हुए उस गुड्स में क्या बन जाएगा, वो ओनर से क्या बन जाएगा, बेली बन जाएगा। और अब इस एग्जांपल को मैं हल्का सा चेंज करता हूं। बेटा उन्होंने जीन्स पसंद करी, इसने जीन्स पैक करके उन, उन लड़कियों के हाथ में पकड़ाई, उसने कहा भैया ये ले वापस रखो, एक मिनट मैं दो घंटे तक लाके ले जाती हूं। क्या अब बेलमेंट है? उन्होंने वो लिफाफा लड़कियों ने वापस पकड़ा दिया दुकानदार को, क्या अब बेलमेंट है? अब बेलमेंट है, आपको साफ साफ दिख रहा है कि सर डिलीवरी हुई है गुड्स की। लेकिन पहले केस में क्या प्रॉब्लम आ रही थी, हमें ये लिफाफा वापस देता हुआ दिखाई नहीं दे रहा था।
बस उसने फर्क क्या था, उस इस बार पैक करके उसके हाथ में पकड़ा दिया, उसने वापस दे दिया, डिलीवरी दिखनी शुरू हो गई। उस केस में क्या हुआ था, उसने पैक करके नहीं दिया था, उन्होंने कहा था भैया आप पैक करके रखो, हम आके ले जाते हैं थोड़ी देर में। तो वो कहां कवर हो गया, एक्सप्लेनेशन टू 148 में, क्योंकि आपने कहा दोनों में कोई लंबा चौड़ा अंतर नहीं है, दोनों ही केस में बात एक ही जैसी है। उसमें उसने वापस दे दिया, इस केस में उसने कहा क्यों मैं ये ट्रांजेक्शन करूं, आप इसको अपने पास रखो, और ओनर ने इस बात को मान लिया कि अब मैं ओनर ना रहा, अब मैं क्या हो गया इन गुड्स का, अब मैं आपके गुड्स रख के बैठा हुआ हूं जब तक आप आके वापस नहीं ले जाते। उस केस में क्या बन गया, वो बेली बन गया। तो मैंने आपको एक्सप्लेनेशन जो दी हुई है नीचे, एक्सप्लेनेशन टू सेक्शन 148, ये भी कवर करा दी है। बात समझ आती है यहां तक? समझ आती है बात यहां पे? यस सर। अब एक चीज बताइए बेटा, आइए अगले क्वेश्चनों पर चलते हैं। ठीक है ठीक है, समझ गया मैं, चलिए आगे देखते हैं। <coughs> बेटा बेलमेंट एक कॉन्ट्रैक्ट है। एक कॉन्ट्रैक्ट होने के लिए आपको कई सारे असेंशियल्स पूरे करने होते हैं कॉन्ट्रैक्ट के। क्या बेलमेंट को भी सारे असेंशियल्स पूरे करने पड़ते होंगे? यस। अब मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। बेटा एक पर्सन ए है, हम पहले एग्जांपल कवर कर चुके हैं, ये आपका एग्जांपल लेते हैं। आप क्लास में आते हैं, अपने साथ वाले बी से पेन बोरो करते हैं, वो आपको पेन देता है, वो बेलर बन जाता है, आप बेली बन जाते हैं, इसको आप कॉन्ट्रैक्ट ऑफ बेलमेंट बोल रहे हैं। इस सब को करके बेटा ए को तो पेन मिल गया, बी को क्या मिला है? Where is the consideration for B? B को क्या मिला इसमें? एग्जाम्पल और दे देता हूं बेटा, मैं मिस्टर ए बाहर घूमने जा रहा हूं, बी के यहां कुछ गुड्स रख जाता हूं सेफ कस्टडी के लिए, कुछ गोल्ड रख जाता हूं, बी इनका पूरा तहे दिल से ख्याल रखता है, मैं दो दिन बाद आता हूं उससे गोल्ड वापस ले लेता हूं। क्या मिला बी को इसके बदले? क्या मिला बी को इसके बदले? यहां आपके बी को क्या मिल गया जिसने पेन दान दे दिया ए को अपने फ्रेंड को कि चल लगा ले, चला ले क्लास में, कोई दिक्कत नहीं है। वहां एक मिस्टर ए है, वो गुड्स रख गए बी के पास, बी ने उसकी सेफ कस्टडी करी, कंसिडरेशन कहां है? इतनी देर से हम बोले जा रहे हैं कॉन्ट्रैक्ट है, कॉन्ट्रैक्ट है, कॉन्ट्रैक्ट है, एक ही बंदा लगा पड़ा है। बेटा एक बच्चे को ह्यूमैनिटी याद आ रही है, वो कहता है सर ह्यूमैनिटी के लिए दिया हुआ है, फाउंडेशन पास कर लेना, नालायक ह्यूमैनिटी ह्यूमैनिटी कंसिडरेशन नहीं होती है इसमें। बेटा क्या आपने क्यों दिया पेन? ये आपका क्लासमेट आता है, साथ में बैठ जाता है, आपसे पेन मांगता है, नहीं नहीं पहले दिन क्लास लग रही है, साथ में बेटा एक फ्रेंड, एक लड़का आके बैठ जाता है, एक लड़की आके बैठ जाती है, वो कहती है पेन देना जी। बेटा लड़के तो खैर नालायक होते हैं तो सारे पेन के पेन से बॉक्स से पकड़ा देंगे उसको। क्या मिला पेन देके?
सर दोस्ती यारी बनी रहे, और क्या मिला, इससे ज्यादा कुछ भी नहीं मिला। यहां भी क्या मिला बेटा, मैं इतना सारा किसी का सोना घर रख के बैठा हुआ हूं, क्या मिला मुझे उस कस्टडी को रखने के लिए? कुछ नहीं मिला। और अगर आप समझेंगे ये कॉन्ट्रैक्ट नहीं है तो क्या इतनी देर से हम झक मारे जा रहे हैं, बेलमेंट है, पहले कॉन्ट्रैक्ट तो बने। और अगर ये कॉन्ट्रैक्ट है तो फिर बेलमेंट कहाँ है, सॉरी फिर कंसिडरेशन कहाँ है? क्या बेलमेंट में कंसिडरेशन होनी जरूरी होती है? अब मैं सवाल को बना देता हूं जो मुझे सवाल पूछना था आपसे, क्योंकि मैं पहले पूछता तो जवाब अलग आता। क्या बेलमेंट में कंसिडरेशन होनी जरूरी होती है? नहीं बेटा, हर बेलमेंट में कंसिडरेशन होना जरूरी नहीं होती है। Bailment can be with consideration, bailment can be without consideration. और इस बेसिस पे बेटा बेलमेंट को दो हिस्सों में बांट दिया जाता है। Types of bailment based on reward, types of bailment based on reward. Bailment दो तरह से हो सकती है, बेलमेंट की दो मेजर कैटेगरीज हो सकती हैं। Bailment can be a gratuitous bailment और it can be a non gratuitous bailment. Bailment can be a gratuitous bailment और it can be a non gratuitous bailment. बेटा कुछ बच्चे कह रहे हैं दिख नहीं रहा, दिख रहा है क्लियरली बाकियों को? बताना भाई एक बार, आवाज और वीडियो क्लियर आ रही है? सब सब क्लियर है भाई, जिसका नहीं दिख रहा नेट की प्रॉब्लम है। ग्रेचुइटस बेलमेंट और नॉन ग्रेचुइटस बेलमेंट। अब ग्रेचुइटस बेलमेंट में आपने देखा सर, ग्रेचुइटस बेलमेंट का मतलब यह हो गया कि एक आदमी को फायदा होता है उसके अंदर और एक ही को होता है, दोनों को नहीं हो रहा होता। अच्छा, क्या दोनों को भी होता है? बेटा दोनों को भी होता है। जैसे मान लीजिए एक पर्सन ए है, ये फैब्रिक दे के आते हैं टेलर को, क्या ये ग्रेचुइटस बेलमेंट है? आप जब फैब्रिक दे के आते हैं टेलर को, क्या दोनों का फायदा होता है इसमें? यस बेटा, दोनों का फायदा होता है। आपको सूट मिल जाता है, उसको उसके बदले पैसे मिल जाते हैं। तो ये तो कौन सा हो गया? ये तो नॉन ग्रेचुइटस हो गया। और नॉन ग्रेचुइटस में आपको ये समझ आया कि नॉन ग्रेचुइटस में म्यूचुअल बेनिफिट होता है, दोनों को फायदा होता है, म्यूचुअल बेनिफिट होता है ऑफ बेलर एंड बेली।
नॉन ग्रेचुइटस बेलमेंट में म्यूचुअल बेनिफिट होता है, बेलर को भी फायदा मिलता है, बेली को भी फायदा मिलता है। लेकिन ग्रेचुइटस बेलमेंट में सिर्फ एक पार्टी को फायदा मिलता है। कौन सी पार्टी को फायदा मिलता है, बेलर को या बेली को? ग्रेचुइटस बेलमेंट में, बेलमेंट में किसको फायदा मिलता है, बेलर को या बेली को? अच्छा, क्या ग्रेचुइटस में दोनों को फायदा हो सकता है? बट अगर दोनों को फायदा हो गया तो फिर वो ग्रेचुइटस ना रहा, वो क्या बन गया, वो नॉन ग्रेचुइटस बन गया जिसमें दोनों को फायदा हो रहा हो। लेकिन ग्रेचुइटस में किसी एक को फायदा होता है। अब किसको होता है, बेलर को होता है या बेली को होता है? एग्जाम्पल देख लेते हैं बेटा, ऊपर जो बनाए थे। एक बेटा मिस्टर बी ने अपने साथ बैठे हुए बच्चे को पेन हैंड ओवर कर दिया, फायदा किसका हो रहा है, बेलर का या बेली का? फायदा किसका हो रहा है इस एग्जाम्पल में जब आपने पेन सामने वाले को दिया, बेलर का या बेली का? सर बेली का, उस फ्रेंड का, उस नए स्टूडेंट का जिसको हमने पेन और हैंड ओवर कर दिया, उसका फायदा हो रहा है। दूसरे एग्जाम्पल पे आ जाइए। एक पर्सन ए है बेटा, उसने सेफ कस्टडी के लिए गुड्स बी को दे दिए, यहां किसका फायदा हो रहा है, बेलर का या बेली का? सर बेलर का। ये तो बड़ी समस्या है सर, फायदा एक को हो रहा है लेकिन वो एक कौन है ये कंफर्म नहीं है, कभी वो बेलर होता है कभी वो बेली होता है। और इसलिए बेटा ग्रेचुइटस बेलमेंट फर्दर दो तरह की होती हैं। Gratuitous bailment can be for exclusive benefit of bailor, exclusive means अकेला, and exclusive benefit of bailor, सिर्फ बेलर को फायदा हो सकता है, और it can be for the exclusive benefit of bailee. Gratuitous bailment can be for exclusive benefit of bailor और it can be for the exclusive benefit of bailee. Exclusive benefit of bailor का एग्जांपल सेफ कस्टडी में गुड्स देने, अभी देख के आए हम ऊपर। एक्सक्लूसिव बेनिफिट ऑफ बेली का एग्जांपल गुड्स को बोरो कर लेना, अपने फ्रेंड्स वगैरह से गुड्स बोरो करना, एक्सक्लूसिव बेनिफिट ऑफ बेली का साथ साथ एग्जांपल, मेरा फ्रेंड आता है शाम को बेटा गाड़ी मांग जाता है मेरे से, ग्रेचुइटस बेलमेंट, मुझे कोई फायदा नहीं होने वाला, उससे पैसे तो लूंगा नहीं मैं इसके बदले, तो बेनिफिट किसका हुआ, फ्रेंड का हुआ, एक्सक्लूसिव बेनिफिट ऑफ बेली। अब आ जाते हैं बेटा नॉन ग्रेचुइटस बेलमेंट पे। नॉन ग्रेचुइटस बेलमेंट में क्या होता है, दोनों का फायदा होता है। दोनों का फायदा कैसे होता है सर, इसमें ना पैसा इन्वॉल्व होता है। जैसे कि मैंने अपने फ्रेंड से बेटा गाड़ी बोरो करने की बजाय गाड़ी किराए पे ले ली, हायर पे ले ली, हायर पे गाड़ी लेना किससे, मान लो बेटा आजकल कंपनी में कहीं जूम कार करके कंपनी आई हुई है, आपने सुना होगा गाड़ी किराए पे दे देती है। ये कई गाड़ियां आपने प्राइवेटली देखा होगा, लोग गाड़ियां किराए पे दे देते हैं कि जाओ चला लो। तो गाड़ी किराए पे दे दी, क्या इसके बदले मैं पैसे दूंगा? यस। क्या ये म्यूचुअल बेनिफिट के लिए है? उसका भी फायदा हो रहा है, मेरा भी फायदा हो रहा है। It's a non gratuitous bailment. सवाल ये उठता है कि म्यूचुअल बेनिफिट के अंदर या ये कह लीजिए नॉन ग्रेचुइटस बेलमेंट के अंदर रिवॉर्ड इन्वॉल्व होता है। इसलिए मैंने आपने समझा था, ये पर हमने वर्ड लिखा था it is based on reward. तो यहां रिवॉर्ड इन्वॉल्व होता है। ये रिवॉर्ड, ये पैसा कौन देता है, बेलर या बेली? ये नॉन ग्रेचुइटस बेलमेंट में जो ये पैसा है ये कौन देता है, बेलर या बेली? बताइए बेटा, सोचिए, दिमाग पे जोर दीजिए। मेरा पर्पस बेटा रटवाना नहीं है, लिख के दे सकता हूं, बेलमेंट की डेफिनेशन नहीं आएगी पेपर में, कागज पे लिख लो मेरी तरफ से, साइन कर दूंगा नीचे। सिर्फ केस स्टडी आएगी, सिर्फ आपकी जान खाएगा वहां पे केस स्टडी बना बना के। तो दिमाग चलाना है, अब रटना नहीं है। क्या आपको ऐसी फीलिंग आ रही है सर कभी बेलर देता है कभी बेली देता है? यस सर, ये कभी बेलर देता है कभी बेली देता है, दोनों का एग्जाम्पल है। आप बेटा गाड़ी किराए पे लाए जूम कार से या किसी प्राइवेट गाड़ी किराए पे देने वाले पे, पेमेंट कौन कर रहा है यहां पर? ए कर रहा है। आपकी पोजीशन क्या है, आप बेलर हैं या बेली हैं इस केस में? यहां पेमेंट कौन कर रहा है, बेलर कर रहा है या बेली कर रहा है? जब गाड़ी किराए पे लेके आते हैं पेमेंट कौन करता है, बेलर करता है या बेली करता है? सर बेली करता है। ए कौन है यहां पर? बेली है। और जब बेटा ए सूट सिलने के लिए टेलर को दे के आता है तो पेमेंट कौन करता है, बेलर करता है या बेली करता है? बेलर करता है सर। क्या इस बात से यहां क्लियर हो गया सर? दोनों ही एग्जाम्पल तो हैं नॉन ग्रेचुइटस बेलमेंट के, दोनों में पेमेंट हो रही है, दोनों में दोनों के म्यूचुअल बेनिफिट के लिए काम हो रहा है, लेकिन जेब में से पैसे किसके निकल रहे हैं ये डिपेंड करता है, बेलर भी हो सकता है और ये बेली भी हो सकता है। तो I think मैंने अब अपनी बात बेटा खत्म कर दी। ये है ग्रेचुइटस और नॉन ग्रेचुइटस बेलमेंट का कंसेप्ट कि आपकी जो बेलमेंट है ये दो तरह की होती है, बेस्ड ऑन रिवॉर्ड, जिन्हें नहीं बनाया बेटा बना लें, नोट्स बनाते रहिएगा साथ साथ। बेस्ड ऑन रिवॉर्ड आपकी बेलमेंट दो तरह की होती है, it can be gratuitous bailment, it can be non gratuitous bailment. Non gratuitous bailment is always for mutual benefit of bailor and bailee. Gratuitous bailment is for the exclusive benefit of bailor और for the exclusive benefit of bailee. आती है बात समझ यहां तक? आगे बढ़ूं?
हो गया कंप्लीट यहां तक, आगे बढ़ सकते हैं। थोड़ा सा बेटा स्लो चल रहा हूं क्योंकि इनिशियल Classes हैं, सिलेबस ज्यादा है, स्पीड को थोड़ा बनाना पड़ेगा। चलें आगे चलें, चलिए आगे बात करते हैं। एक एग्जाम्पल जनरेट करते हैं बेटा। एक सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट पे बेस्ड क्वेश्चन है, ये सुप्रीम कोर्ट की नहीं है बेटा, हाई कोर्ट के जजमेंट पे बेस्ड क्वेश्चन है, जो पेपर में आपसे कई बार पूछ लेता है। तो पहले मैं आपके लिए वो क्वेश्चन जनरेट करता हूं। एक मिस्टर ए हैं, ये बेटा एक नया बिजनेस सेटअप करते हैं और ये बिजनेस सेटअप करते हैं सिनेमा हॉल का। एक cinema hall, movie hall setup करते हैं। उनको लगा कि आजकल लोग घूमना फिरना पसंद करते हैं, पैसा खर्च करना पसंद करते हैं इन चीजों पे, तो एक सिनेमा हॉल खोलेंगे। अब बेटा आप समझेंगे सिनेमा हॉल खोलने में खर्चा अच्छा खासा आता होगा, इतनी बड़ी स्क्रीन्स लगाना, इतने बड़े म्यूजिक सिस्टम्स लगाना, प्रोजेक्टर लगाना, कितने हॉल बनाना, सीट्स लगाना, वहां पर हर तरह की फैसिलिटी, बिल्डिंग। आप देखेंगे महंगे महंगे मॉल्स में जगह लेनी पड़ती है जाके, आपको सस्ती जगहों पर तो आप खोल नहीं सकते, तो बहुत पैसा लगता है। बेटा ये बैंक के पास गए, इन्होंने बैंक से लोन मांगा। इन्होंने कहा जी बैंक साहब हमें ना लोन चाहिए। उन्होंने कहा किस चीज के लिए लोन चाहिए, बिल्डिंग खरीदनी है, चेयर खरीदनी है, क्या खरीदना है? इन्होंने कहा सर हमें सिनेमा इक्विपमेंट्स लेने हैं, बिल्डिंग बुल्डिंग तो हमने ले ली, वो तो वैसे ही किराए पे ली है हमने जगह, तो वो तो हर महीने जो मैं कमाऊंगा उसमें से किराया देता रहूंगा, मुझे फिलहाल सिनेमा इक्विपमेंट्स तो अपने खरीदने पड़ेंगे ना। मैं फुल बड़ी इंच की बड़ी स्क्रीन लगाऊंगा, बड़े बड़े स्पीकर्स लगाऊंगा, बड़े स्पीकर्स बहुत महंगे आते हैं अगर आप कंपनी के प्रॉपर स्पीकर्स लगवाएं, चेयर्स वगैरह सेटअप करूंगा, प्रोजेक्टर्स लाऊंगा, तो सर इस सब के लिए मुझे लोन दे दीजिए। उन्होंने कहा ठीक है सर दे देते हैं लोन, आपको इसके अगेंस्ट सिक्योरिटी रखनी पड़ेगी। उसने कहा सर मैंने लास्ट टाइम कार ली थी, आपसे लोन लिया था, आपने कहा था कार के अगेंस्ट ही सिक्योरिटी हो गई, तो इस बार भी ऐसा ही कर लीजिए, सिनेमा इक्विपमेंट्स हैं मेरी जगह पे लगे पड़े हैं, वहां पर मैं इनसे कमाऊंगा, आपका लोन पे करता रहूंगा, ना पे करूं तो आके ले जाना सिनेमा इक्विपमेंट्स उतार के, और क्या, गाड़ी में तो बेटा ऐसा ही होता है। बेटा बैंक मान गया, बैंक सेड ओके कोई इशू नहीं है, आपके सिनेमा इक्विपमेंट्स के अगेंस्ट ही मैंने हमने आपको लोन दिया और सिनेमा इक्विपमेंट्स आप ही के पास रहेंगे, इनको यूज करते रहिए, या एक कागज पे साइन कर जाइए कि जिस दिन आप सिनेमा इक्विपमेंट की इंस्टॉलमेंट नहीं पे करेंगे बैंक आके इनको रिप्रोसेस कर लेगा, बैंक आके इनको ले जाएगा उठा के। मैंने ए बी ए ने साइन कर दिया। इंस्टीट्यूट पूछता है क्या ये प्लेज की ट्रांजैक्शन है? आपका इंस्टीट्यूट पूछता है इज दिस प्लेज? बताइए बेटा, आपका इंस्टीट्यूट पूछता है इज दिस अ प्लेज? क्या बात, एक ही आंसर आया, बाकी कहां गए? Is this pledge? मुकेश साहब आप कह रहे हैं मॉर्टगेज सिनेमा इक्विपमेंट्स इमूवेबल कब से हो गए यार? प्रोजेक्टर, सीटें, स्पीकर, ये कब से इमूवेबल प्रॉपर्टियां हो गई? मॉर्टगेज तो कहीं से नहीं है। No sir, no sir, no sir. क्या है फिर ये? क्या है फिर ये? अगर प्लेज नहीं है बेटा, दुनिया के लिए तो गिरवी है सर, ये हाइपोथिकेशन है, वंदना ने बोला। और कोई ज्ञान बांटना चाहे मुझे थोड़ा सा? हाइपोथिकेशन है सर, हाइपोथिकेशन है, कनिका प्रीति हाइपोथिकेशन है। और कोई बाकी भी लिख दो भैया, स्पेलिंग कॉपी पेस्ट तो करनी है वहां से। बिल्कुल बेटा ये हाइपोथिकेशन है, लेकिन दिक्कत क्या है बेटा, आपका इंस्टीट्यूट हाइपोथिकेशन शब्द इस्तेमाल नहीं करता है अपनी किताब में। वो कहता है ये प्लेज ही है, लेकिन जो ये डिलीवरी देने का तरीका है, जहां पर गुड्स फिजिकली हैंड ओवर नहीं किए गए, लेकिन इस बात को एग्री कर लिया गया कि गुड्स जब हम पैसे वापस नहीं करेंगे तब वापस उठा लिए जाएंगे, ये डिलीवरी करने का कंस्ट्रक्टिव तरीका है। बेटा उसने बात को थोड़ा सा पलट दिया, इसलिए पहले मैंने आपको कंसेप्ट क्लियर किया। अब इंस्टीट्यूट कैसे आंसर करता है मैं उस पर आगे, क्योंकि वो केस स्टडी पूछता है। तो वो क्या कहता है, ये प्लेज है, लेकिन जो डिलीवरी हो रही है ये कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी है। बेटा वो तो हमें समझ आ रहा था एक्चुअली तो हुई नहीं है। वो कहता है ये कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी है, और ये कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी एक स्पेशल तरह की कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी है जिसको हम बोलेंगे डिलीवरी बाय अटोनमेंट। बेटा एक बच्चा बड़ी देर से वर्ड्स लिखे चला जा रहा था, सुबह से जब से क्लास शुरू हुई है उन्हें चार बार अटोनमेंट लिख डाला है, तो मैंने उसको फिलहाल इसका वर्ड आ गया लिखा हुआ डिलीवरी बाय अटोनमेंट। ये कहीं वर्ड पढ़ के आए थे डिलीवरी बाय अटोनमेंट पहले? ये वर्ड सुना है आपने आज तक कहीं, delivery by attornment? Yes sir, no sir, yes sir. बेटा जिन्हें नो लिखा है थोड़ी सी से आपको किताब दोबारा खोलनी पड़ेगी फाउंडेशन की। Yes sir, sales of goods act में पढ़ा था। कहां पढ़ा था सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट में? जरा देखें कितनी चीजें याद रहती हैं आपको। कहां पढ़ा था ये सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट में? जल्दी जल्दी बताओ यार, कहां पढ़ा था? कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी में पढ़ा था सर, टाइप ऑफ डिलीवरी में पढ़ा था, डिलीवरी में पढ़ा था। एग्जैक्टली बेटा, वहां हमने तीन तरह की डिलीवरी पढ़ी थी कि एक एक्चुअल डिलीवरी होती है, एक सिंबॉलिक डिलीवरी होती है, एक कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी या डिलीवरी बाय अटोनमेंट होती है। और इसका एग्जाम्पल पता है कुछ इस तरह का था कि एक पर्सन ए है, इसने अपने कुछ गुड्स बी के पास रखे हुए हैं वेयर हाउस के अंदर, अब ए इन गुड्स को बी को बेच देता, सॉरी सी को बेच देता है, और बेचने का तरीका क्या है, वो बी को कहता है बी साहब मैंने ये गुड्स सी को बेच दिए हैं, आज से आप इन गुड्स को मेरी जगह सी के बिहाफ पे होल्ड करने को तैयार हो, आज से आपको वेयर हाउस का रेंट सी देगा। और ए ने क्या कहा, बी ने क्या कहा, यस आई एग्री। हमने क्या कहा, हो गई डिलीवरी। और डिलीवरी कैसे हो गई थी, डिलीवरी बाय अटॉनमेंट, यानी कि जब थर्ड पार्टी इस बात के लिए एग्री कर गई थी कि वो गुड्स अब ए के लिए नहीं सी के लिए होल्ड करने को तैयार है, तो लॉ ने क्या कहा, this is delivery by attornment. और को हमारे इंस्टीट्यूट ने क्या कहा फिर, this is also delivery by attornment. मैंने कहा नहीं सर, बात तो तीन पार्टी थी, एक पार्टी कह रही थी अब मैं आपके लिए नहीं आपके लिए गुड्स होल्ड कर रही हूं। उसने कहा ये कहां लिखा है अटॉर्नमेंट में तीन पार्टीज होनी चाहिए। अब ए क्या क्या कह रहा है, अब मैं ये सिनेमा हॉल अपने बिहाफ पे नहीं, अपने सिनेमा इक्विपमेंट्स अपने लिए नहीं, बैंक साहब आपके लिए होल्ड करके बैठा हुआ हूं। क्या डिलीवरी हो गई? अभी तक बेटा ए के थे, ए ने क्या कहा, जैसे ही मैंने लोन लिया ये सिनेमा हॉल के इक्विपमेंट्स मेरे ना हो गए बैंक साहब आपके हो गए। जैसे बी यहां क्या कह रहा था, ये गुड्स अब से ए के ना होके सी के हो गए, या ए क्या कह रहा है, ये गुड्स मेरे ना होके आपके बैंक साहब आपके हो गए। लॉ ने कहा ये भी तो अटॉनमेंट ही है, this is also delivery by attornment. और डिलीवरी बाय अटॉनमेंट किस तरह की डिलीवरी का एग्जांपल है, कंस्ट्रक्टिव का। क्योंकि आप समझे बेटा, कॉन्ट्रैक्ट एक्ट कहता है डिलीवरी दो ही तरह से होती है, एक्चुअल डिलीवरी और कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी। जबकि आपका सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट बांटे पड़ा था, वो कह रहा था कंस्ट्रक्टिव अलग होती है, सिंबल एक अलग होती है। और जबकि मैं आपको पहली क्लास में यहां बता दिया था कि इंटर में बातों को समराइज कर दिया, उसने कहा डिलीवरी दो ही तरह की होती है, एक्चुअल होती है, कंस्ट्रक्टिव होती है, और कंस्ट्रक्टिव में ही दोनों तरह की होती हैं। वो सिंबलिक भी हो सकता है जहां वो पेंसिल या जहां आपने वो बांटा था, क्या कहते हैं, की दी थी, वेयर हाउस रिसीट दी थी, या वो अटॉनमेंट वाली हो सकती है जहां इसका एग्जांपल हमने यहां पढ़ा। तो उसने लॉ ने प्रैक्टिकली अगर ये क्वेश्चन आपके पास आता है तो हम इसमें क्या लिखेंगे, हम कहेंगे जी हाँ ये प्लेज है, इस केस में जो डिलीवरी दी गई है वो कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी दी गई है, इसमें कुछ ऐसा एक्ट किया गया है जिसको हम बैंक को डिलीवरी देना हुआ मान ले सकते हैं। वो एक्ट क्या है, वो एक्ट है ए का प्रॉमिस करना कि जब भी पेमेंट नहीं होगी ये गुड्स मैं आपको वापस कर दूंगा। इस तरह की डिलीवरी को डिलीवरी बाय अटॉनमेंट बोला जाता है। आइए इसका आंसर पढ़ा देता हूं मैं आपको, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसलिए मैंने इसका जो क्वेश्चन है विद प्रॉपर आंसर बुक में ही डाल दिया था। केस का नाम भी आपको हम कवर करा दूंगा। पेज नंबर आ जाइए ट्वेंटी वन पे, यस पेज ट्वेंटी वन पे जून 2009। उसके बाद एक बार पूछा जा चुका है क्वेश्चन।
सर फिर जब हम कार यूज करते हैं तो वो प्लेज क्यों नहीं थी बेटा? वो भी प्लेज ही है बेटा आपकी बुक के हिसाब से। तो मैंने आपको टेक्निकली बता दिया कि जो हाइपोथिकेशन है, अब आप इस बात को मान लीजिए कि आपका इंस्टीट्यूट जो है वो हाइपोथिकेशन को दूसरी तरह से प्लेज बोलता है। वो कहता है जी ये प्लेज है जहां पे डिलीवरी कैसे होती है, डिलीवरी बाय अटॉनमेंट होती है। बात क्लियर होती है? आइए जून 2019 का क्वेश्चन करें। A, a bailor pledges cinema projector and other accessories with Cine Association Cooperative Bank Limited, the bailee, for loan. बेटा एक ए है, उन्होंने लिख दिया ये बेलर है, उन्होंने सिनेमा प्रोजेक्टर और अदर एसेसरीज एक कोऑपरेटिव बैंक के पास प्लेज कर दी हैं for loan. A request the bank to allow the pledged goods to remain in his possession and promises to hold the same in trust for the bailee. उन्होंने कहा सर आप ट्रस्ट करिए, ये मैंने आप ही के बिहाफ पे होल्ड किए हुए हैं। And also further promises to hand over the possession of the same to the bank whenever demanded. Examining the provisions of Indian Contract Act 1872, decide whether a valid contract of pledge has been made between A, the bailor, and bank, the bailee. आइए आंसर रीड करते हैं। Delivery to pawnee under Indian Contract Act. The problem asked in this question, अच्छा पैटर्न सबको आंसर का आता है, बिल्कुल सेम वे उसी पैटर्न मैंने लिखा हुआ है। जिन लोगों को नहीं आता फिर वही यूट्यूब क्वेश्चन बैंक सीरीज में मैंने आपको सारे तरह के आंसर लिखने सिखाए हुए थे। The problem asked in this question is based on the provisions of Indian Contract Act contained in section 149, delivery to the bailee, bailee or the pledgee. अच्छा क्या प्लेज वही सेम रूल जो बेली के लिए चलता है वही प्लेजी के लिए चलेगा? यस, बिकॉज प्लेजी भी क्या है, बेली ही है। The section provides that delivery of goods to the bailee may be actual or constructive delivery or a delivery by attornment to bank. In such a case, there is a change in the legal character of possession of goods, though not in actual or physical custody. बड़े अच्छी लाइन है बेटा। उसने क्या कहा, इस केस में लीगल पोसेशन बदल जाती है, शायद एक्चुअल कस्टडी नहीं बदलती। यानी कि ए के पास पोसेशन नहीं रही, कस्टडी रह गई है, बिकॉज अभी भी गुड्स उसके पास हैं, लेकिन लीगली पोसेशन किसकी है, वो बी की है। बात उन्होंने लिखा, though the bailor continues to be in the possession of the goods, it is actually the possession of the bailee. In the given problem, the delivery of goods is a constructive one, that is a delivery by attornment to the bailee or pawnee, and the possession of goods by A, the bailor, is construed, construed means is assumed as possession by the bailee or the pawnee, that is the bank. A constructive pledge comes into existence as soon as the pawner, pawner कौन हो गया, वही bailor A, without actually delivering the goods, promises to deliver them on demand. क्या बढ़िया लाइन लिखी है उसने। अब, आ, अब constructive pledge comes into existence as soon as the pawnor, हमारे एग्जांपल में A, without actually delivering the goods promises to deliver them on demand. The transaction was therefore a valid pledge. On this point, the decision given by Andhra Pradesh High Court, बेटा बैंक केस का नाम याद रखना है, Bank of Chittoor versus Narasimhulu is relevant. बहुत बार पूछता है वो क्वेश्चन को, Bank of Chittoor Limited versus Narasimhulu is relevant. आप चाहें तो अपने नोट्स में भी इसको साथ में डाल सकते हैं। Bank of Chittoor versus Narasimhulu, Andhra Pradesh high court की जजमेंट है, लिखने की जरूरत नहीं है, आप सिर्फ bank of Chittoor versus Narasimhulu भी लिख सकते हैं, याद रह जाए तो आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट मेंशन कर दीजिएगा। समझ आता है, क्लियर हुआ यहां तक? चलो आगे। बड़ा जवाब आना बंद हो गया, थक के भाग गए क्या? चलिए लास्ट अब एक बार ऊपर ऊपर से बुक से रीड करा देता हूं डेफिनेशन, क्योंकि अभी तक बुक से रीड नहीं करी। नोट्स सबके पास आ गए हैं, डाउनलोड कर लिए हैं सबने। जिसको नहीं मिले बेटा ग्रुप में लिंक दिया हुआ है, वहां से आपको व्हाट्सएप भी किए गए थे। अच्छा, कोई ऐसा बच्चा था जिसने आज क्लास ज्वाइन करी है? बेटा जिसने आज क्लास ज्वाइन करी है पहली बार, एक बार ये हाई या यस लिख के भेजना जरा ग्रुप में। जिसने आज क्लास ज्वाइन करी है, जो कल की क्लास में नहीं था। कृति जलान, प्रभात, पुष्पद, वंदना, ये यस पुरा, पुराने क्वेश्चन का यस था कि इसका है कि जिसने क्लास आज ज्वाइन करी है। बेटा जिन्होंने क्लास आज ज्वाइन करी है पहली बार, एक तो मैंने रिवाइज करा दिया आप लोगों को, दूसरा जो वीडियो थी कल वाली वो आपको ऐप में प्लस ग्रुप में दोनों जगह दे दी गई थी। चलिए एक बार फटाफट बुक से करते हैं एंड इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। आगे बस नेक्स्ट क्लास में ही बढ़ेंगे। आज मैं सिर्फ बुक से एक बार आपको ऊपर ऊपर से इसको कंफर्म करा दूं कि बुक आप में से पढ़ी नहीं होगी ज्यादातर बच्चों ने। अबेलमेंट इज डेफिनेशन यहां से उठाएंगे। A delivery of goods by one person to another for some purpose upon a contract that they shall, when the purpose is accomplished, be returned or otherwise disposed of according to the directions of person delivering them. आप समझेंगे बेटा डेफिनेशन मेरे ख्याल से अब आपको कई बार पढ़ पढ़ के पढ़ पढ़ के याद हो गई होगी। A bailment is a delivery of goods by one person to another for some purpose upon a contract that they shall, when the purpose is accomplished, be returned or otherwise disposed of according to the directions of the person delivering them. Important बेटा एमसीक्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से।
The word bailment has been derived from a French word baillier which means to deliver. बेटा बेलमेंट वर्ड जो आया है ये फ्रेंच वर्ड बेलियर से आया है। पहले बातें इंपॉर्टेंट नहीं होती थी लेकिन एमसीक्यू में अब इंपॉर्टेंट है, ये बातें पूछ लेगा वो। The word bailment has been derived from a French word baillier which means to deliver. Bail, bailment etymologically means, etymologically बेटा मेरा क्या होता है, वो संधि विच्छेद जो हिंदी में आप पढ़ते थे, मींस हैंडिंग ओवर और चेंज ऑफ पोसेशन। बेलमेंट का लिटरल मीनिंग क्या है, हैंडिंग ओवर या change of possession. The person delivering the goods is called bailor, the person to whom goods are delivered is called the bailee. नीचे वाली एक्सप्लेनेशन हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। Some examples are hiring of goods, furniture, cycle, car, delivering of cloth to tailor for making suit, delivering watch or scooter for repair, depositing goods for safe custody. ये सारे एग्जाम्पल मैं आप लोगों के साथ कवर कर चुका। Important question, what are the essential elements of contract of bailment? बड़ा 4 मार्क्स का क्वेश्चन आता है पेपर में, मैंने आपको 5 पॉइंट्स दिए हुए हैं, 4 का भी आया तो पांचवा पॉइंट देने हैं आपने। The essential characteristics of bailment are as follows. Number 1, it's a contract. The contract may be express or implied. No consideration is necessary to create a valid contract of bailment. हमने देखा ग्रेचुइटस भी हो सकती है ये। उसके बाद डिलीवरी ऑफ गुड्स होनी चाहिए बेटा। डिलीवरी के बारे में हमने 149 पढ़ा है। डिलीवरी एक्चुअल हो सकती है, डिलीवरी कंस्ट्रक्टिव हो सकती है, किसी पर्टिकुलर पर्पस के लिए होने चाहिए। कई पर्पस आपने पढ़े, आप पर्पस बता सकते हैं। उसके बाद बेटा हमने बात पढ़ी कि गुड्स की पोसेशन डिलीवर होती है, गुड्स की ओनरशिप डिलीवर नहीं होती है, और मियर कस्टडी डिलीवर कर देना भी डिलीवरी नहीं होती है। एंड फाइनली गुड्स या तो रिटर्न किए जाते हैं, सेम फॉर्म में दिए जाते हैं, ऑल्टर्ड फॉर्म में दिए जा सकते हैं, या they can be disposed of according to the direction of person delivering them. तो कुछ नहीं किया बेटा, एसेंशियल से मैंने उस डेफिनेशन के 5 टुकड़े कर दिए हैं। जैसे जिस तरह मैंने आपको वहां बताया था, आप चाहें तो यहाँ बेटा डिलीवरी ऑफ गुड्स भी लिख सकते हैं और बता सकते हैं कि सिर्फ गुड्स यूज होते हैं। यहाँ बात लिखी है मैंने, it is only for movable goods, इसमें इमूवेबल गुड्स इंक्लूड नहीं होंगे। तो मैंने सारा क्लियर कर ही दिया था, पढ़ा दिया था, सिर्फ उसको पॉइंट्स फॉर्म में बुक में आपको रीड करा दिया। डिलीवरी किस किस तरह से होती है, 149 बता दिया था मैंने। डिलीवरी में बेटा इन्होंने एक ही लाइन लिखी, 149 क्या कहता है, delivery may be made by doing anything which has the effect of putting the goods in the possession of intended bailee or of any person authorized to hold goods on his behalf. तो 149 क्या कहता है, डिलीवरी किस तरह से की जाती है, by putting the goods in the possession of intended bailee or any person authorized to hold on his behalf. Delivery actual हो सकती है, डिलीवरी कंस्ट्रक्टिव हो सकती है। उसके मैंने बात करी बेटा पोसेशन और कस्टडी वाली, कि आपकी सिर्फ कस्टडी हैंड ओवर कर देना डिलीवरी नहीं होती है, कस्टडी भी होनी चाहिए और साथ में पोसेशन भी दे दें तो वो क्या हो सकता है।
अच्छा, deposit of money in bank is not a bailment, locker में सामान रखना इज नॉट अ बेलमेंट क्योंकि कस्टडी दी गई है, पोसेशन नहीं दी गई है। जून 2009 वाला क्वेश्चन मैंने आपको करा दिया। लास्ट हमारे पास आता है डिफरेंट एग्जांपल्स ऑफ बेलमेंट, कई बार वो पूछ लेता है, आपके पास अनगिनत है, मैंने फिर भी कुछ 5-6 एग्जांपल यहां पर दे दिए हैं। Then on the basis of reward, bailment दो तरह का होता है, it can be gratuitous bailment, it can be non gratuitous bailment. Gratuitous bailment for exclusive benefit of bailor हो सकता है, gratuitous bailment for exclusive benefit of bailee हो सकता है। नॉन ग्रेचुइटस में both party get some benefit, it is for mutual benefit of bailor और बेली। दस हमने नीचे क्लियर कर दिया। Thus it is clear that the bailment can be for exclusive benefit of bailor, for the exclusive benefit of bailee, और it can be for the mutual benefit of bailor and bailee both. तो वो ग्रेचुइटस भी हो सकती है, नॉन ग्रेचुइटस भी। चार्ट जो मैंने आपको बनाया था नीचे मैंने बना दिया। बेलमेंट में ग्रेचुइटस हो सकती है, non gratuitous, it can be for exclusive benefit of the bailor और it can be for the exclusive benefit of bailee, या नॉन ग्रेचुइटस बेलमेंट में it can be for the mutual benefit of bailor and bailee. चलिए यहां तक हमारा कंप्लीट होता है। अब मुझे एक चीज बताइए, क्या हम 20-25 मिनट और कंटिन्यू कर सकते हैं कि यहीं खत्म कर दें क्लास को? है हिम्मत 15-20 मिनट और कंटिन्यू करने की? आज पूछ रहा हूं, आगे से नहीं पूछूंगा। वैसे नेक्स्ट टॉपिक मुझे शुरू करना है, duties of bailor and bailee. क्या हम शुरू करें duties of bailor and bailee, या अब बेटा मेरी नेक्स्ट क्लास जो आएगी वो 4 तारीख को आएगी फिर, क्योंकि मेरी नेक्स्ट क्लास हम मंडे को पड़ती है। चलिए दोनों की बात मान लेता हूं बेटा, एक पॉइंट डिस्कस कर देता हूं, 5 मिनट लगेंगे, एक पॉइंट डिस्कस कर देते हैं ताकि शुरू भी हो जाए और ज्यादा भी ना हो। वैसे भी अभी 145 है, 2 बजे पूरा खत्म कर दूंगा। ड्यूटीज ऑफ बेलर, हमें बेटा पढ़ना क्या क्या है, हमें ड्यूटीज ऑफ बेलर पढ़ने हैं, ड्यूटीज ऑफ बेली पढ़ने हैं, राइट्स ऑफ बेलर पढ़ने हैं, राइट्स ऑफ बेली पढ़ने हैं। तो आप समझेंगे बेटा, एक पढ़ लो तो बाकी दूसरा अपने आप हो जाता है। अगर आप ड्यूटीज ऑफ बेलर पढ़ लेते हैं तो जो ड्यूटीज ऑफ बेलर हैं वो क्या बन जाएंगे, राइट्स ऑफ बेली बन जाएंगे। ऐसे जब आप ड्यूटीज ऑफ बेली पढ़ेंगे तो वो किसके राइट्स बन जाएंगे, वो बेलर के राइट्स बन जाएंगे। तो ड्यूटीज ऑफ बेलर से मैं शुरू कर रहा हूं, इसके बाद हम ड्यूटीज ऑफ बेली पे जाएंगे, फिर हम दोनों के राइट्स पे जाएंगे। एक्चुअली बेटा चैप्टर अब शुरू हुआ है, जो क्वेश्चन आएगा इसमें से वो ड्यूटीज और और राइट्स में से ही आएगा। डेफिनेशन वाले पार्ट से क्वेश्चन आने के चांसेस कम रहते हैं। पहली ड्यूटी कवर करते हैं। पहली ड्यूटी बेलर की जो हमने कवर करनी है दैट इज ड्यूटी। अच्छा, बेलर होता कौन है बेटा? वो व्यक्ति जो अपने गुड्स दूसरे को देता है। तो पहली ड्यूटी है इसमें duty to disclose faults in the goods.
Duty to deliver, duty to disclose faults in the goods. Sir note से लर्न करना स्टार्ट कर दें, कर दो भैया, मैंने मना थोड़ा ना किया किसी को याद करने से। Duty to disclose faults in the goods, section 150। अच्छा कौन कौन से करा है? 148 हम डेफिनेशन पढ़ा है, 149 में हम पढ़ के आए कि डिलीवरी दो तरह की होती है, एक्चुअल हो सकती है, कंस्ट्रक्टिव हो सकती है। 150 में मैं आपको पहली ड्यूटी बता रहा हूं, duty to disclose faults in the goods. चलिए एग्जांपल लेते हैं। बेटा मेरा फ्रेंड या एक मिस्टर ए हैं, इनके फ्रेंड आते हैं इनके पास बी, और ये कार बोरो करके ले जाते हैं। कार बोरो करके ले जाते हैं बेटा, दिन का दो एक बजे का टाइम था, आए कहते हैं भैया आज के लिए यार कार दे दे अपनी। मैंने कहा क्यों, क्या हुआ तेरी कार को? वही रीजन कहता है यार मेरी कार ना छोटी है, उसमें ना फैमिली मेंबर्स पूरे नहीं आ रहे थे, आज बाई चांस घर में सबको जाना है, एक मैरिज है, तो मैं गाड़ी ले जा रहा हूँ, रात को एक दो बजे तक वापस दे जाऊंगा। मैंने कहा नहीं रात को क्या दे जाएगा, सुबह सुबह दे जाइए, कल कल तू लेट आएगा शादी से, क्या फायदा, सो रात को मुझे भी डिस्टर्ब करेगा, खुद भी होगा। उसने कहा हाँ कल सुबह सुबह मैं गाड़ी वापस कर जाऊंगा। ले जाते हैं बेटा दोस्त वगैरह कई बार गाड़ी। वो कार बोरो करके गया बेटा, गाड़ी ले गया अपना लेटेस्ट से 300 किलोमीटर का या 200 किलोमीटर का या 150 किलोमीटर जो भी रास्ता था, गाड़ी चला रहा है हाईवे के ऊपर। थोड़ी देर बाद अंधेरा हुआ बेटा, उसने हेडलाइट्स ऑन करी, हेडलाइट स्टार्ट ही नहीं हुई, हेडलाइट्स स्टार्ट ही नहीं हुई। और आप समझते हैं बेटा इंडिया की सड़कों के ऊपर बिना हेडलाइट्स के गाड़ी चलाना तो सीधी सी बात है, एक्सीडेंट को इन्विटेशन देना है। यहाँ तो सड़कों पर वैसे ही कुछ नहीं दिखता, दिल्ली में रहने वाले बच्चों को खैर इनकी आदत नहीं होगी, उनके पास बहुत स्ट्रीट लाइट्स हैं वहाँ पर सड़कों के ऊपर। जरा दिल्ली की बॉर्डर को क्रॉस करिए, you will start finding the difference. आपको हाईवे के ऊपर लाइट दिखनी बंद हो जाएगी। आप अपनी स्ट्रीट लाइट्स की या आप अपनी जो हेडलाइट्स हैं उन्हीं के सहारे होते हैं। तो हेडलाइट जल नहीं रही रात को बेटा, जैसे कैसे चला रहा है गाड़ी, सड़क में आया, सड़क में बड़े बड़े गड्ढे, जैसे कैसे बेटा गड्ढों से बचा रहा था और हो गया गाड़ी का एक्सीडेंट। गाड़ी के एक्सीडेंट बेटा गाड़ी को तो नुकसान हुआ ही हुआ, वो तो अलग बात है, इनमें से भी दो तीन लोगों को जो गाड़ी में बैठे थे थोड़ी छोटी मोटी इंजरी आ गई। ठीक है जी। बेटा बी अगले दिन आया, उसने आके बोला, कहता यार तेरी गाड़ी में ना हेडलाइट तो जलते नहीं थे और इस वजह से ना एक्सीडेंट हो गया रात को, चोट वगैरह भी लग गई है। बेटा मैंने सामने से क्या जवाब दिया उसको, यार हेडलाइट नहीं जलते थे एक्चुअली, यार दिक्कत क्या है ना, मुझे पता ही नहीं हेडलाइट नहीं जलते हैं, क्योंकि मैं दिन में जाता हूँ ऑफिस, शाम को पाँच बजे तक आ जाता हूँ, मुझे ना बड़ा जल्दी कम पड़ती है जरूरत, मैंने सात आठ दिन पहले जलाए थे तब तो जल रहे थे, मुझे पता होता तो यार मैं पक्का बता देता। बट मैंने उसके जवाब दिया। अब भी क्या कर लेगा हद से बेटा, कुछ नहीं कर सकता, दोस्त हूँ मैं उसका, उसको पता तो है, इसको बता देना चाहिए था, लेकिन मैं खुद ही कह रहा हूँ मुझे नहीं पता। अब मैं सच भी बोल रहा हो सकता हूँ, मैं झूठ भी बोल रहा हो सकता हूँ। दूसरा केस बेटा करता हूँ, यही गाड़ी बेटा इसने ए से नहीं ली थी, अपने दोस्त से जूम कार से उधार ली थी।
सेम कहानी, उसकी हेडलाइट नहीं जली। आपको लगता है बेटा जितना प्यार से इसने ए से बात करी चोट खाने के बाद, ये उतनी प्यार से जूम कार से बात करेगा। और जूम कार के एग्जीक्यूटिव सामने से जवाब दे रहा है, सर हमें पता नहीं था हेडलाइट जलती है। आपको लगता है ये प्यार मोहब्बत से बात होगी कि गाली गलौज तक पहुंच जाएगी बात थोड़ी देर के अंदर ही? और गाली गलौज तक नहीं बेटा, ये थोड़ी देर तक ना डैमेजेस तक भी पहुंच जाएगी बात। ये उस हालत तक आ जाएगी कि जो चोट लगे हैं, जो खर्चे हुए हैं, उस सब के पैसे दे दो। आप एक बात को अंतर कर पा रहे होंगे कि दोनों ही केस में बेटा ए बेलर था, लेकिन बेलर ग्रेचुइटस है या बेलर नॉन ग्रेचुइटस है, उससे उसकी ड्यूटीज में अंतर आना शुरू हो जाता है। आपकी एक्सपेक्टेशन एज बेली बदल जाती है। आप जब किसी से फ्री में सामान लेते हैं, अपने यार दोस्त से सामान लेते हैं, या आप किसी को पेमेंट करके सामान लेते हैं, सडनली आपकी टोन बदल जाती है, आपकी एक्सपेक्टेशन बदल जाती है। और यहां से इस बात को क्लियर हो जाएगा कि जब ऐसे ही जब मैं ड्यूटीज ऑफ बेलर की बात करता हूं, ड्यूटीज ऑफ बेलर इस बात से बदलनी शुरू हो जाएंगी कि जो बेलर है वो ग्रेचुइटस बेलर है या जो बेलर है वो नॉन ग्रेचुइटस बेलर है। अब एक बार जरा कॉमन सेंस से बताइए बेटा, किस बेलर की रिस्पॉन्सिबिलिटीज या ड्यूटीज ज्यादा होंगी, ग्रेचुइटस वाले बेलर की या नॉन ग्रेचुइटस वाले बेलर की? ग्रेचुइटस वाले बेलर की या नॉन ग्रेचुइटस वाले बेलर की? सर बड़ी कॉमन सी बात है, नॉन ग्रेचुइटस वाले बेलर की। जो बंदा पैसे ले रहा है गुड्स देने के बदले, अगर वो गुड्स के फॉल्ट्स डिस्क्लोज नहीं कर रहा, वो गलतियां नहीं बता रहा अपने गुड्स में, जिसकी वजह से हमें नुकसान हो रहा है, तो ऑब्वियसली उसकी जिम्मेवारी ज्यादा होनी चाहिए। और बेटा यही बात आपको ये पॉइंट लिखता है 150। 150 कहता है कि आपकी ड्यूटी इस बात पे डिपेंडेंट होगी 150 के अंदर कि आपका जो बेलर है वो ग्रेचुइटस बेलर है या वो नॉन ग्रेचुइटस बेलर है। ग्रेचुइटस बेलर पे बेटा जिम्मेदारी बोलते हैं कि भैया जब आप गुड्स दे रहे हो आपको डिस्क्लोज करने चाहिए all facts known to him which are material to use of goods और may put the bailee to extraordinary risks.
एक बार दोनों के लिखवाता हूं फिर आप खुद डिफरेंस पकड़िएगा, दोनों में डिफरेंस क्या है। इसमें मैंने क्या लिखा ग्रेचुइटस बेलमेंट में, you need to disclose all facts known to him, known to him means known to the bailor, which are material to the use of goods or which may put the bailee to extraordinary risk. Non-gratuitous bailee, sorry, non-gratuitous bailer के लिए हमने क्या ड्यूटी की, he needs to disclose all facts uh, whether known to him or not. दोनों में अंतर पकड़ दीजिए बेटा, वैसे तो बड़ा साफ साफ दिख रहा है अंतर। ग्रेचुइटस वाले को हमने क्या बोला और नॉन ग्रेचुइटस वाले को हमने क्या बोला, डिफरेंस कहां पर आ रहा है? सर अभी तो हम ना कॉपी में लिख रहे हैं तो आपको चैट का जवाब देते हैं, रुक जाओ, लिखो लिखो, फिर जरा डिफरेंस ही बता देना मुझे, डिफरेंस कहां आ रहा है। बेटा डिफरेंस नॉलेज का है, दोनों ही केसेस में बेटा जिम्मेवारी तो है कि भैया गुड्स में कोई कमियां हैं, क्यों आपके गुड्स हैं, आप ज्यादा जानते होंगे, तो बेली को बता दीजिए भैया मेरे गुड्स में ये ये कमी है, तुझे इससे ये ये नुकसान हो सकता है। उसको बता दीजिए हेडलाइट नहीं जलती, उसको बता दीजिए वाइपर नहीं चलता शायद, उसे बता दीजिए भाई ये बैक होती है ना तो उसका बैक सायरन काम नहीं करता, ध्यान से, इसमें कुछ कमियां हैं। Make him know, make him known to it. जो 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 उसको गुड्स यूज करते समय समस्याएं आ सकती हैं बताएं, लेकिन आपके पास ये बहाना हमेशा रहेगा ग्रेचुइटस बेलमेंट में कि मुझे खुद भी नहीं पता था, यानी कि आप उन जिम्मे चीजों के लिए जिम्मेवार नहीं हैं जो आपको खुद भी नहीं पता थी, वो आप बेली को बताने के लिए जिम्मेवार नहीं हैं। सर बता तो वैसे भी नहीं सकते, मुझे खुद भी नहीं पता थी, लेकिन बेटा ये एक्सक्यूज नॉन ग्रेचुइटस बेलमेंट में नहीं चलेगा। नॉन ग्रेचुइटस बेलमेंट में अगर आपके गुड्स में कोई कमी है और उस गुड्स में कमी होने की वजह से जो बेलर है उसको सॉरी जो बेली है उसको इंजरी होती है, उसको डैमेजेस होते हैं, वो इंजरी वो डैमेजेस आपको एज बेलर पे करने पड़ेंगे, भले ही फिर आपको उन गुड्स के अंदर कमी का नॉलेज हो या आपको ना हो। तो यहां पे मैंने आपको बता दिया, यहां जिम्मेवारी सिर्फ नॉन टू हिम की है। अगर मैं एज बेली ये साबित कर देता हूं यहां पर भी कि बेलर को पता था किसकी हेडलाइट नहीं जलती, उसके घर वालों ने बात बताई, आपको पता तो था तीन दिन से हम कह रहे हैं हेडलाइट नहीं जल रही आपकी, तो वो यहां भी जिम्मेवार है।
आप अपने दोस्तों को खराब गाड़ियां नहीं दे सकते। सिर्फ एक्सक्यूज क्या है कि शायद आपको खुद भी ना पता हो, तो हमने कहा जी ग्रेचुइटस बेलमेंट में इतनी छूट है, लेकिन नॉन ग्रेचुइटस बेलमेंट में भैया कोई छूट नहीं है। वहां आपको सारे फॉल्ट्स डिस्क्लोज करने हैं बेली को, और अगर फॉल्ट है गुड्स में और आपने नहीं बताया और उसकी वजह से उसको नुकसान हो जाता है, he can hold you liable for damages, वो आपको डैमेजेस के लिए लायबल होल्ड करेगा। चलिए we are done with the first point, duty to disclose faults in goods. दो पॉइंट मैंने बांटा हुआ है, ग्रेचुइटस बेलमेंट और नॉन ग्रेचुइटस में। ग्रेचुइटस बेलमेंट में सारे फॉल्ट्स डिस्क्लोज करने हैं which are known and which are material for use of goods और पुट और, और, और में put the bailee to extraordinary risk. लेकिन नॉन ग्रेचुइटस बेलमेंट में आपको सारे फैक्ट्स डिस्क्लोज करने हैं, भले ही वो आपको नोन हो या आपको नोन ना हो। चलिए we are done for the class. किसी तरह का कोई डाउट हो तो आप डाउट पूछ सकते हैं। क्लास हम यहीं खत्म कर रहे हैं, नहीं तो उसके बाद।